हेलो दोस्तों, मेरा नाम Ashutosh, welcome to Billion Education. आज हम टॉपिक चालू करेंगे respiration and circulation. तो इसमें हम आगे जाने से पहले हम बताना चाहते हैं कि रेस्पिरेशन मतलब क्या। हमें इतना पता है कि हम ब्रीदिंग करते हैं, ठीक है, पर वो वहाँ पे सीमित नहीं होती। रेस्पिरेशन आपने इलेवेंथ और या फिर दसवीं में आपने पढ़ा होगा कि रेस्पिरेशन सेलुलर प्रोसेस भी होता है, जिससे जो ग्लूकोज है उसका ऑक्सीडेशन होके एनर्जी रिलीज होती है in form of A T P. पर इस टॉपिक में हम ज़्यादा करके फोकस करने वाले हैं ब्रीदिंग के ऊपर। मतलब सेलुलर प्रोसेस को बहुत कम वेटेज दिया हुआ है, पर हम जो ब्रीदिंग से लेके सेल तक ये ऑक्सीजन कैसे जाता है, बाद में कार्बन डाइऑक्साइड कैसे रिटर्न आता है, इस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। ओके, तो हम आगे बढ़ते हैं। ओके, देखिए पहला डायग्राम है प्लांट्स में। हम एनिमल में जाने वाले हैं, प्लांट्स का थोड़ा सा पार्ट है वो हम कवर कर लेते हैं, ठीक है। अभी प्लांट्स में तो लंग्स या फिर कोई ऐसा सिस्टम होता नहीं है, मोस्टली टिश्यू वाला सिस्टम होता है। Tissue organisation of tissue organisation रहती है इसमें, प्लांट्स में, ठीक है। तो इसमें कुछ सेल्स होते हैं, कुछ पार्ट्स होते हैं, उसको टोमेटो टोमा स्टोमाटा बोलते हैं, ठीक है। वो पोर होता है जो गार्डेड रहते हैं फ्रॉम पैरेन्काइमेटस सेल्स, ठीक है। और ये जो ओपनिंग्स है वो हर जगह मिलेंगे, जो लीफ में मिलती है, जो ग्रीन कलर पार्ट्स आएंगे स्टेम के ऊपर रहते हैं, ठीक है। तो इससे गैसेस एक्सचेंज होते हैं। जैसे नॉर्मल गैसेस आएंगे which is a mixture of carbon dioxide also, oxygen also, majority oxygen आपको पता है कि एटमॉस्फेयर में twenty to twenty five percent mostly oxygen होता है और कार्बन डाइऑक्साइड बहुत कम कॉन्सेंट्रेशन होता है, तो वो आएगा, ठीक है। वो अलग अलग पार्ट्स में जाएगा, फिर डिजोल्व होएगा किसमें, अपने साइटोसोल में प्लांट्स के, और अलग अलग गैसेस एक्सचेंज होके इसी थ्रू चला जाएगा। ये ज़्यादा करके ऊपर हो सकते हैं, जब मेजोरिटी जहाँ पे जेरिक कंडीशन होती है तो नीचे होते हैं, मतलब लीफ के नीचे होते हैं। वैसा ही ओपनिंग दूसरे जो हार्ड बार्क रहता है, वुडी बार्क्स, उसके उसके ऊपर छोटे छोटे ओपनिंग्स होते हैं, उसको लेंटिसेल्स बोलते हैं। उसका फंक्शन भी यही है, गैसेस एक्सचेंज। वैसा रूट सिस्टम में भी होता है, छोटे ओपनिंग्स होते हैं। मतलब रूट सिस्टम में क्या होता है, मेजर आपको पता है कि न्यूट्रिएंट्स एक्सचेंज करते हैं, मतलब न्यूट्रिएंट्स अंदर लेते हैं, ठीक है, वाटर भी लेते हैं, और उससे टाइम वाटर में एरेटेड वाटर होता है, मतलब ऑक्सीजन डिजोल्व रहता है, तो उसी बहाने ऑक्सीजन भी अंदर आता है प्लांट बोर्ड में, ठीक है। ये ब्रीफ है, मतलब organs of gases exchange plants के बारे में तो आपको बता दिया। तो हम हायर एनिमल्स के जाने के पहले थोड़ा सा ब्रीफ देख लेंगे कि लोअर एनिमल्स में कैसा होता है। लोअर एनिमल्स मतलब मोस्टली इनवर्टिब्रेट की बात कर रहा हूँ, कुछ वर्टिब्रेट्स जैसे फिशेस, ओके। तो जैसे इंसेक्ट्स, कॉमन इंसेक्ट्स मतलब क्लास इंसेक्टा बोलूँ तो उसमें क्या रहता है, ट्रैकिया होता है।
ट्रैकिया एक छोटे छोटे ट्यूब्यूल्स होते हैं, तो मोस्टली बॉडी में हर जगह स्प्रेड रहते हैं, ब्रांच ट्यूब्यूल्स होते हैं। तो वो क्या करते हैं, उसके ऑस्टिया रहता है बाहर, उसके थ्रू एयर आ जाती है और छोटे छोटे ट्रकी ट्रकियोल बन जाते हैं, बाद में छोटे छोटे सेल्स तक चले जाते हैं वो जो एकदम फाइन कैपिलरीज रहते हैं, ठीक है। और उसी से फिर ऑक्सी अपना जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसी रूट से बाहर चला जाता है। और नाइन्टी परसेंट ऑफ टाइम उसके जो एक्सटर्नल कवरिंग रहती है इंसेक्ट की, ठीक है, उसके थ्रू ही कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चला जाता है। तो ये इंसेक्ट के बारे में बताया। उसी तरह फिश भी है। फिश को आपको पता है respiration पानी में होता है, उसके लिए गिल्स होते हैं। वही गिल्स जहाँ आप मच्छी मार्केट में गए होंगे जो डिस्कार्ड कर लेते हैं, जो ओपरकुलम के नीचे रहते हैं फिश के, वो रहते हैं, वो भी respiration में काम करते हैं, ठीक है। और दूसरा इंसेक्ट देखा, अरेक्निड भी रहता है। अरेक्निड जैसे स्पाइडर, स्कॉर्पियन, ओके, उसमें बुक लंग्स होते हैं। कुछ स्ट्रक्चर इस तरह होता है, मतलब बुक जैसा होता है, तो बहुत सारे लैमेले होते हैं, ठीक है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ से ऐसे एयर चला जाती है और लैमेले बहुत सारे ब्लड से कैपिलरी से सप्लाई रहती है, मोस्टली कैपिलरीज नहीं होती है, उसमें मोस्टली फ्लूइड रहता है उसका, इसको हीमोलिम्फ भी बोलते हैं, ठीक है। उसके थ्रू फिर गैसेज एक्सचेंज होता है और ये जाता है सर्कुलेशन में, इसी तरह से। तो इसको बुक लंग्स बोलते हैं क्योंकि बुक की तरह है ये, ठीक है। उसी तरह स्पॉन्जेस होते हैं। स्पॉन्जेस में सेलुलर लेवल तक होती है, मतलब स्पॉन्ज का स्ट्रक्चर देखा होगा, ये उसका ऑस्कुलम बोलते हैं, इसको ऑस्टियास बोलते हैं। ऑस्टिया से पानी चला जाता है, फिर हर सेल के अंदर चला जाता है, फिर बाद में पानी ऑस्कुलम से निकल चला जाता है, ठीक है। मतलब ऑक्सीजन रिलेट ऑक्सीजन रिच जो पानी अंदर चला जाएगा, गैसेज एक्सचेंज होगा, ऑस्कुलम से बाहर चला जाएगा। ये ब्रीफ है, आपके एग्जाम में शायद पूछेंगे, पर फिर भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है अब, क्योंकि स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा ब्रीफ पार्ट इस इनवर्टिब्रेट्स या फिर लोअर एनिमल्स के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ओके, ये डायग्राम आपको दिया है ह्यूमंस के बारे में, जो रेस्पिरेटरी या फिर ब्रीदिंग ऑर्गन्स है उसके बाद। पर हमें जानना चाहिए कि ये जो ऑर्गन्स है, मोस्टली मैं लंग्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है, इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होना चाहिए ताकि वो गैसेस एक्सचेंज कर पाए। एक है कि लार्ज सरफेस एरिया, ओके, सरफेस लार्ज होनी चाहिए। अगर लार्ज सरफेस रहेगी तो लार्ज सरफेस एक्सपोज रहेगी एयर को, तो उतना गैसेस एक्सचेंज हो पाएगा, ठीक। दूसरा, ये मॉइस्ट होनी चाहिए, ठीक है। अगर ड्राई सरफेस रहेगी तो वहाँ पे वो ट्रैपिंग ऑफ गैसेस नहीं हो पाएगा, ठीक है, इसलिए इसको मॉइस्ट होना ज़रूरी है। तो इसलिए कभी म्यूकस लेयर होता है, ठीक है, कभी वाटर लेयर होता है, जैसे आपने प्लांट्स में देखा इंटरनली अगर चले गए तो, तो अपने टिश्यू टिश्यू वाटर्स रहते हैं उसमें, ठीक है, उसके में मिक्स होने के बाद फिर अलग अलग एरिया में चाहिए, फ्लोएम थ्रू, फ्लोएम टिश्यू रहता है उसके थ्रू, ठीक है, वो रहेगा, ठीक है। और दूसरा क्या हो सकता है इसमें कि थिन होनी चाहिए, सॉरी थिन वॉल होनी चाहिए। थिन वॉल के बाद में जब हम अल्वियोलाई की बात करेंगे लंग्स के अंदर, उसके मैं बताऊंगा थिन वॉल क्यों नहीं, क्योंकि देखिए थिन वॉल रहेगी, समझो ये लिम्फ है, लिम्फ या या फिर कोई भी लिक्विड है, ठीक है, जिसमें गैस को पास होना है, और ये एयर है। अगर एकदम मोटी परत रहेगी, अगर मेम्ब्रेन बहुत बड़ा रहेगा तो एयर पास नहीं हो पाएगा, पर अगर छोटा रहेगा, अगर सिंगल सेल से लाइन रहेगा, सिंगल सेल वाला रहेगा, ये ये सिंगल सेल वाला रहेगा, ठीक है, तो आराम से जो गैप से वो चला जा सकता है बाय मीन्स ऑफ डिफ्यूजन, इसलिए थिन होना चाहिए, ओके। और मुझे ये फिजिकल प्रोसेस होता है, क्योंकि जो डिफ्यूजन है वो एक फिजिकल प्रोसेस है। ये मैंने कैरेक्टरिस्टिक बताया of organs involve in respiration या गैसेस एक्शन लिख दो, ठीक है, एक बार नोट कर लीजिए आप, ओके। अभी हम स्पेशली ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम चालू कर देते हैं, ठीक है। अभी इसमें दो प्रोसेस होते हैं, एक इंस्पिरेशन और एक है एक्सपिरेशन। इंस्पिरेशन में क्या होगा कि एयर को अंदर लिया जाता है, मतलब inhalation, common word inhalation, inspiration एक मेडिकल वर्ड है, ठीक है, ये आपके टेक्स्ट बुक में दिया, आपको ये वर्ड यूज करना है। तो इंस्पिरेशन मतलब एयर टेकन इन, एक्सपिरेशन मतलब एक्सहेलेशन, मतलब एयर को बाहर छोड़ना, मतलब हम सांस को बाहर छोड़ते हैं उसी तरह वो air expelled out is called expiration, ठीक है। और दूसरा प्रोसेस होता है, जो भी एयर आ गई है जिसमें ऑक्सीजन है, ओके, वो फ्लूइड के थ्रू अलग अलग एरिया में ट्रांसपोर्ट होएगा, ठीक है। ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेड वाया ब्लड, ये बेसिक कैरेक्टरिस्टिक बताया आपको, ठीक है। अभी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसको टेक्स्टबुक में डिवाइड किया है, ठीक है, एक upper respiratory system, lower respiratory system. ये याद रखिए, जहां से लैरिंग्स चालू हो जाएगी, लैरिंग्स चालू होगी, जिसके नीचे जो भी है, जैसे ट्रकियोल हो गया, ट्रकिया हो गया, अभी ब्रोंकाई हो गया, ब्रोंक्योल हो गए, ठीक है, लंग्स हो गए, वो सारे हो गए लोअर लोअर रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स। और उससे जो ऊपर है, जैसे नोज हो गई, नसल कैविटी हो गई, ठीक है, ये एक्सटर्नल नेयर्स हो गए, इंटरनल नेयर्स, ठीक है, बाद में फैरिंग्स, ये सारे के सारे हो गए अपर रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स। ओके, मैं इसको मैं अलग इसमें लिख देता हूँ, मैं ऐड कर देता हूँ अलग से, ठीक है। इंटर पर लोअर क्या आएगा, नोस्ट्रिल या फिर नेयर्स भी बोलते हैं उसको, जिसमें इंटरनल रहेगा। तो बताता हूँ इंटरनल क्या होता है और मैं एक्सटर्नल क्या होता है, एक्सटर्नल नेयर, ठीक है। बाकी क्या होगा उसके बाद, फैरिंग्स होंगे, और स्पेसिफिकली नसोफैरिंक्स, मैं भी वो भी बता दूँ नसोफैरिंक्स कहाँ रहता है, अलग से डायग्राम में ड्रॉ करता हूँ, उसमें आपको बता देता हूँ कि नसोफैरिंक्स कहाँ होती है, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा, नोस थ्रोट तो हो गया, नोस थ्रोट, ओके, ये सारे हो जाएंगे। ओके, अभी लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या आएगा, क्या बोला बोला था, लैरिंग्स से चालू होगा, तो लैरिंग्स, ठीक है, ट्रकिया, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल, बाद में अल्वोलाई, जो ये सब रहता है लंग्स के अंदर, ये सारे आएंगे, ठीक है। एक बार चाहे तो आप नोट कर लीजिए इसको। अभी मैं नेक्स्ट बताने वाला हूँ हर एक पार्ट्स कहाँ कहाँ सिचुएटेड है, ठीक है। ये एक्चुअली आपके exam point of view important नहीं है, फिर भी मैं बताऊंगा क्योंकि ये आपको पता चल जाएगा कि हर पार्ट का लोकेशन का है और क्यों इसको अपर बोला, क्यों इसको लोअर बोला है, ओके, और इसके रोल क्या क्या है, ठीक। ओके, मैं अलग स्लाइड डालता हूँ इसमें।
ब्रीफली बता रहा हूँ, ठीक है। अभी ये क्या होगा, एक्सटर्नल नेयर्स। ये हुआ आपका नसल कैविटी, ठीक है। ये हुआ आपका फेरिंग्स। मैं फेरिंग्स के हर एक पार्ट्स के बारे में बताता हूँ। ये नसल कैविटी के सामने है, इसे इसको बोलेंगे नसोफेरिंग्स। ओके, अभी ये ओरल कैविटी के सामने है तो इसको बोलेंगे ओरोफेरिंग्स। ओके, उसके नीचे जाएंगे, ये लैरिंग्स है, ठीक है। अभी लैरिंग्स के सामने फेरिंग्स है, ठीक है, तो वो पार्ट को बोलेंगे लैरिंजियोफेरिंग्स। ओके, हो गया। अभी ये एक्सटर्नल नेयर्स है और जो ओपनिंग फेरिंग्स में एंटर करती है, मतलब नसल कैविटी से फेरिंग्स में एंटर करती है, उस कैविटी को या ओपनिंग को बोलेंगे इंटरनल नेयर्स। ठीक है, ये हुआ आपका नोज। ओके, लैरिंग्स, और ये कंटिन्यू हुआ, लैरिंग्स कंटिन्यू करता है ट्रकिया में। ओके, और ये हुआ आपका फूड पाइप या इसोफेगस। और ये दिख रहा है यहाँ पे एक थोड़ा सा वॉल की तरह है, इसको बोलेंगे एपिग्लोटिस।
एपिग्लॉटिस किसको कवर कर रहा है? ये जो गैप रहता है उस गैप को बोलेंगे, जो जिस गैप से यहाँ पे थ्रोट में भी एंटर कर सकते हैं, सॉरी अपने ये रेस्पिरेटरी ट्रैक में एंटर कर सकते हैं, और इस ट्रैक से फूड चैम्बर में भी, फूड कैनल में भी एंटर कर सकते हैं। जो एक गैप है उसको बोलते हैं ग्लॉटिस, और एपिग्लॉटिस ग्लॉटिस को कवर करता है। ठीक है, हो गए सारे पार्ट्स ऑलमोस्ट कवर हो गए इसमें। ठीक है, एक बार आप नोट कर लीजिए क्योंकि ये डायग्राम आपको इंपॉर्टेंट नहीं है कि ये डायग्राम में आपको इतना क्लियर नहीं दिखेगा कि बाबा कैसे हो रहा है, एपिग्लॉटिस कहाँ है, कहाँ है लैरिंग्स कहाँ है, फैरिंग्स के कितने पार्ट्स है, वो नहीं समझ में आएंगे, इसलिए आपको मैंने ये बताया। एक बार नोट कर लीजिए ये, मैं आगे बढ़ता हूँ फिर। ओके ठीक है, अभी मैं और एक स्लाइड ऐड करता हूँ इसमें। अभी हम नोज के बारे में बात करेंगे क्योंकि क्वेश्चन आता है कि discuss about nose and its part या discuss about upper respiratory organs, तो आपको नोज वगैरह फेरिंग्स के बारे में ये सब बताना पड़ेगा इनके बारे में, और डायग्राम देना पड़ेगा। नोज, नोज का एक्सटर्नल ओपनिंग जो एयर में जाती है उसको क्या बोलेंगे? एक्सटर्नल नेयर्स, क्या आपको बताया। ठीक है, उस एक्सटर्नल नेयर्स एंटर करती है उसको नसल कैविटी बोलते हैं। ठीक है, नसल कैविटी। और एक कार्टिलेज होता है जो आपने नाक में देखा होगा, ये कार्टिलेज होता है जो दो नेयर्स को सेपरेट करता है और इंटरनली भी सेपरेट करता है कुछ लिमिट तक। ठीक है, उस कार्टिलेज का होता है मिसिथमॉइड कार्टिलेज। ठीक है, अभी नसल कैविटी के अंदर भी, ठीक है, पार्ट्स होते हैं। फॉर एग्जांपल स्टार्टिंग वाला पार्ट रहेगा उसको वेस्टिब्यूल बोलते हैं। कहाँ पे? ये वाला पार्ट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वेस्टिब्यूल, ठीक है। वो पार्ट में क्या रहेंगे, नाक के बाल होते हैं, ठीक है। तो बाल रहेंगे तो उससे क्या होता है कि जो डस्ट वगैरह जो भी आते हो, ठीक है, उसको ट्रैप करता है। तो वेस्टिब्यूल का ये काम है। हेयर हेयर्स होते हैं, ओके। एक्सटर्नल पार्ट रहेगा किसका, नसल कैविटी का, ठीक है, ये हो गया। और एक पार्ट रहता है उसका, उसको बोलते हैं रेस्पिरेटरी चैम्बर। वेस्टिब्यूल के थोड़ा आगे बताता हूँ। ये जो पार्ट है ये क्या हुआ आपका respiratory chamber. This is lined by very thin epithelium, okay. उसके वजह से वो highly supplied by blood capillaries, और ब्लड कैपिलरी से खून गर्म रहता है, ठीक है। जो भी एयर आएगी, ओके, उसको वो गर्म कर देगा, वार्म कर देगा, ठीक है, और मॉइस्ट भी कर देगा ताकि वो सेफली अंदर जाए। क्योंकि ड्राई अगर एयर अंदर चली गई, ठीक है, तो जो सॉफ्ट पार्ट रहते हैं, सेल्स एपिथेलियम रहते हैं, उसको डैमेज कर सकती है या लंग्स को डैमेज कर सकती है। तो उसको थोड़ा सा टेम्परेचर बराबर मेंटेन करती है, ठीक है, ताकि तुरंत ठंडी हवा या एकदम गर्म हवा, ठीक है, अंदर गई तो अंदर के जो ऑर्गन्स रहेंगे उनको डैमेज ना हो, इसके वजह से हीट एक्सचेंज कर लेती है। मतलब गर्म ठंडी रहेगी उसको गर्म कर लेती है, या एकदम गर्म रहेगी उसको फिर हीट एक्सचेंज करके तो थोड़ा ठंडा कर देती है। आपके टेक्स्ट बुक में खाली इतना बताया कि ये वार्म करती है, ठीक है, और एक मॉइस्ट भी करती है हवा, जो भी अंदर हवा आएगी उसको मॉइस्ट करती है। देता हूँ यहाँ पे, हाँ, moisten inhaled air, okay, plus warmth of air जो इनहेल कर, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। और एक इसमें रहता है एक पार्ट, उसको बोलते हैं ऑल्फैक्टरी चैम्बर, ठीक है।
अब ये कहाँ सिचुएटेड है? ये सिचुएटेड रहता है रेस्पिरेटरी चैम्बर में, पर उसके रूफ पे। दिखाता हूँ इधर इस डायग्राम में बताता हूँ। ये जो पार्ट रहेगा यहाँ पे रहेगा ऑल्फैक्टरी चैम्बर, तो बोलते हैं ऑल्फैक्टरी चैम्बर। ओके, इसमें क्या होते हैं, सेंसिटिव हेयर सेल्स रहते हैं जो केमिकल, मतलब हवा में जो केमिकल्स है उसको सेंस करते हैं, ठीक है। वो आपके सिलेबस में नहीं है, आ, मैं आपका कोऑर्डिनेशन वाला चैप्टर भी देखा, उसमें हियरिंग के बारे में, आइज़ के बारे में, पर नोज़ के बारे में नहीं दिया है। तो खाली जस्ट ब्रीफली बता देता हूँ, सेंसिटिव हेयर्स रहते हैं वो केमिकल को सेंस करते हैं और इससे ऑल्फैक्शन, ऑल्फैक्टरी मतलब ऑल्फैक्शन, स्मेल को डिटेक्ट करते हैं, बस इतना समझ लो। Olfactory chamber is responsible for detecting any smell. ये हो गया नोज, उसके पार्ट्स और उस हर पार्ट के इन ब्रीफ फंक्शन एक बार देख लीजिए, फिर बाद में दूसरा भी वो ये एक बार ये देख लीजिए, बाद में वो दिखाता हूँ, फिर आप आगे बढ़ते हैं। ओके, फिर ये देख लीजिए, चाहे तो आप नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, अगला पार्ट क्या रहेगा? अगला पार्ट रहेगा फैरिंग्स। आपको फैरिंग्स बता दिया इस डायग्राम में, ठीक है। ओके, जब नसल कैविटी ओपन करेगी इंटरनल नर्व से, ठीक है, जो कैविटी रहेगी, ठीक है, उसको बोलते हैं फैरिंग्स। कहाँ से? यहाँ से नसोफैरिंग्स से लैरिंजोफैरिंग्स तक, ये पूरा का पूरा हो गया आपका फैरिंग्स।
ओके सॉरी, यहाँ पे था, ठीक है, फैरिंग्स के बारे में, ठीक है। तो हम क्या बताएंगे फैरिंग्स के हर पार्ट्स को? जो अपर पार्ट है, ठीक है, जो नोस्ट्रिल से इंटर नोस्ट्रिल से ओपन होता है वो हो गया नेसोफैरिंक्स, ठीक है। और जो नीचे वाला पार्ट है, मिडल पार्ट ऑफ फैरिंग्स, उसको बोलते हैं oropharynx, which is common chamber for air also and food also. देखो यहाँ से फूड आएगा, ठीक है, यहाँ से एयर आएगी, इसे कॉमन चैम्बर फॉर बोथ, ठीक है। नीचे रहेगा लैरिंजोफैरिंक्स, ठीक है। लैरिंजोफैरिंक्स क्या रहेगा? It is the just adjacent to larynx और it is a lower part of pharynx, ये आप बता सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और फिर अभी हाँ एक फंक्शन रह गया उसका, मैं फंक्शन में बता देता हूँ। देखो फैरिंक्स के अंदर एक दो और ग्लैंड्स होते हैं, या ग्लैंड बोल सकते हैं क्योंकि वो सिक्रेट करते हैं कुछ सिक्रेशन। उस सिक्रेशन में रहता है लिम्फोसाइट्स, जो हम डब्ल्यू बी सी भी बोल सकते हैं उसको। और उस ऑर्गन्स को बोलते हैं टॉन्सिल्स। टॉन्सिल एक भी और एक काम करता है, जो भी डस्ट या जो भी बैक्टीरिया वायरस वगैरह जो इनहेल करते हैं या अपन खाते हैं, ठीक है, खाना खाते हैं, वो उसको ट्रैप करने का ट्रैप करने की भी कोशिश करता है, ठीक है। ये उसके फंक्शन है। फैरिंक्स के पार्ट्स तो मैं आपको बता दिया, ठीक है, तीन पार्ट्स रहते हैं वो डायग्राम में, ठीक है। कौन सा? नसो, ओरो और लैरिंजियोफैरिंक्स। हम आगे बढ़ते हैं लैरिंग्स की तरफ। लैरिंग्स कहाँ पे रहते हैं? देखो इस डायग्राम में आपको बताया यहाँ पे, ठीक है। और देखो ये कंटिन्यू होता है ट्रैकिया में। Therefore larynx is considered to be a part of respiratory tract या फिर एयर पैसेज, फूड पैसेज का नहीं।
और विंड पाइप। ये जो रहता है वो कार्टिलेज से बना रहता है और एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में रहता है और हॉलो होता है। इंटरनली उसमें बहुत सारे वॉइस कॉर्ड्स रहते हैं, ठीक है, जो कार्टिलेज से होते हैं। जब हम बात करते हैं, ठीक है, तभी हवा अंदर बाहर होती है, उस फ्रीक्वेंसी से अगर ये वाइब्रेट होते हैं उस फ्रीक्वेंसी से हमारा आवाज़ अलग अलग होता है। जब हम गाना गाते हैं तभी ये वॉइस कॉर्ड्स अलग तरीके से वाइब्रेट होते हैं, हम जोर से चिल्लाते हैं तो अलग एम्पलीट्यूड में वाइब्रेट होते हैं। ये उसका काम है, मतलब प्रोड्यूसिंग साउंड, इसको इसलिए वॉइस बॉक्स भी बोलते हैं। और जो मेल्स में ज़्यादा डेवलप होते हैं, हमने रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में देखा था secondary sexual character of males, जिसमें ये लैरिंग्स डेवलप रहते हैं मेल्स में एट प्यूबर्टी। ओके, अच्छा, अभी अभी चले जाते हैं कि ग्लॉटिस और एपिग्लॉटिस के यहाँ पे, इसी में मैं इंक्लूड कर देता हूँ आपको, ठीक है, glottis and epiglottis. Common opening between, बहुत शॉर्ट फॉर्म यूज करता हूँ, इसका मतलब between between food canal, okay, and respiratory tract या विंड पाइप बोल सकते हैं, is guarded by epiglottis. अभी इनके फंक्शन एक ब्रीफली बताता हूँ कैसा होता है, ठीक है। देखो अभी इस इंसान ने कुछ खाना खाया, ठीक है, समझो ये खाना है, ठीक है, ये खाना है। अभी दूसरा कलर उसका, क्योंकि उसका भी यही कलर है, ये ब्लू यूज करता हूँ। ये खाना खाया, जैसे यहाँ पे आया, ठीक है, ये खाना, ये डेंजर होता है कि ये गलती से विंड पाइप में चला जाए, तो ये क्या करता है, एपिग्लॉटिस इसको बंद कर देता है, ठीक है, मतलब ये बंद कर दिया ऐसा, तो ये कहाँ गया, स्लाइड होके माउथ कैविटी में, मतलब इसोफेगस में चला गया, ठीक है। जब हम सांस लेते, कुछ खाना नहीं खाए रहते, तो ये ओपन रहता है ऐसा, ठीक है, ताकि जो सांस ले, मुंह से सांस ले या नाक से सांस ले, वो फिर डायरेक्ट यहाँ होके ट्रकिया में चले जाए, ये यहाँ इधर भी चली जाती है, कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये उसका फंक्शन है। तो क्या इसका फंक्शन हुआ, prevent the food entering in wind pipe, okay, ये हो गया। इसको वोकल कॉर्ड्स भी बोलते हैं, ठीक है, ओके, आपको भी समझ में आया। अभी लैरिंग्स के बारे में बताया आपको, लैरिंग्स कहाँ सिचुएटेड है वो भी बताया आपको, ओके। हम आगे बढ़ते हैं अभी। उसके बाद क्या रह गया आपका, हाँ, trachea. Okay, it continues from larynx, आपने अभी देखा। उसका कितना लेंथ रहता है, अप्रोक्सीमेटली फिफ्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। और कैसे रहता है वो, ट्यूबुलर रहेगा, हॉलो रहेगा, सिलेंडर होगा, प्लस इसमें हाफ कार्टिलेज होता है, या फिर जो सी शेप कार्टिलेज भी बोलते हैं। देखो ये ऐसे कार्टिलेज होंगे जो सामने से करेंगे, पीछे से पूरा कंप्लीट नहीं होंगे, इनकम्प्लीट होंगे, इनकम्प्लीट भी बोलते हैं इसको।
C shape incomplete cartilage. इसका क्या फंक्शन होगा? ताकि हम सांस लेते हैं, हवा बाहर आगे चली जाती है, तो ये बंद ना हो जाए, कोलैप्स ना हो जाए, इसको इसको प्रिवेंट करने के लिए ये सी शेप कार्टिलेज होते हैं, ठीक है। अभी इंटरनली कैसे लाइन रहते हैं? इंटरनली सिलिएटेड एपिथेलियम होता है, ठीक है। वो क्यों? सिलिया आपको बताया क्यों? सिलिया ट्रैप करता है, कुछ डस्ट वगैरह अगर गलती से चला गया अंदर, ठीक है, तो सिलिया क्या करता है, सिलियरी एक्शन से, देखो हेयर लाइक रहता है ना सिलिया ऐसा, अगर ये कुछ फॉरेन बॉडी है इसको धीरे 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 ऊपर निकाल देगा, ठीक है, और फिर अपन जो म्यूकस थ्रू नाक से या मुंह से चला जाएगा। इसलिए बोलते हैं जो म्यूकस आ गया उसको थूकना ही चाहिए, कोई बेसिन में, रास्ते पे नहीं। ओके, ये हो गया, ये उसका अप्रोक्स मतलब ब्रीफ स्ट्रक्चर हो गया। अभी हम चलते हैं ब्रोंकाई ब्रोंकियोल के ऊपर, सिंगल ब्रोंकस, प्लूरल ब्रोंकाई, ठीक है। अभी जो ट्रैकिया आया, समझे ट्रैकिया है, ठीक है, और यहाँ पे अभी दो लंग्स है, तो इसको डिवाइड होना पड़ेगा, तो ये ब्रोंकाई के ब्रोंकाई में डिवाइड हो जाते हैं। ये ब्रोंकाई भी सी शेप इनकम्प्लीट कार्टिलेज से गार्डेड रहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये भी कोलैप्स ना हो। ब्रोंकाई वो क्या करेंगे, हर लंग्स में ब्रोंकियोल में डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है। ये समझो ये हो गया हर प्राइमरी ब्रोंकियोल, फिर सेकेंडरी ब्रोंकियोल में आएंगे, ये एक ऐसा, फिर टर्शरी में जाएंगे, ये फिर से डिवाइड हुए, ये फिर से डिवाइड हुए, ठीक है, फिर टर्मिनल ब्रोंकाई में चले जाएंगे, एकदम पतली रहेगी ये, ठीक है, एकदम पतली पतली, ठीक है। बाद में एक एल्वियोलर चैम्बर में चले जाएंगे, ठीक है, ओके, उसको एयर सैक भी बोलते हैं। और हर एयर सैक में approximately fourteen to twenty alveoli होते हैं, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ इसका डिवीजन कैसे हुआ। Bronchi to bronchiole to primary bronchi, bronchiole sorry, to secondary to tertiary फिर आएगा टर्मिनल टर्मिनल ब्रोंकियोल, ये एंड अप होएंगे एयर सैक्स में। हर एयर सैक के अंदर कुछ चौदह से ट्वेंटी एल्वेला होते हैं। मैं एल्वेला के बारे में आपको डिस्कस करूंगा इन डिटेल, ठीक है। तो बाद देख लीजिए डायग्राम। ओके, ये हो गया। और फिर आता है लंग्स। ये सब अपैरेटस किस में है? लंग्स में। और लंग्स रहते हैं पेयर में, दो, राइट और लेफ्ट, ठीक है। राइट थोड़ा सा बड़ा रहता है एज कंपेयर टू लेफ्ट, थोड़ा स्मॉलर, स्मॉलर मतलब इतना स्मॉलर नहीं, इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा छोटा रहता है, ठीक है। ये रहता है तीन लोब्स से बना हुआ और ये रहता है टू लोब्स से बना हुआ, दो लोब्स होते हैं इसमें, ठीक है। तो ये स्मॉलर क्यों होता है, ये लार्जर क्यों होता है? क्योंकि इसके जस्ट नीचे थोड़ा सा हार्ट आता है, इसके वजह से ये स्मॉलर होता है, ठीक है। लंग्स में क्या होगा, ये अपैरेटस ब्रोंकाई, ब्रोंक ब्रोंकाई, ठीक है, ब्रोंकियोल, टर्शियरी ब्रोंकियोल, बाद में फिर अल्वोलाई, ये सब छोटे छोटे चैम्बर्स होने के वजह से ये स्पॉन्जी होता है, spongy like a sponge, sponge की तरह होता है ये, ठीक है। और इलास्टिक भी होता है, ठीक है। और ये कवर रहता है एक मेंबर से, बायलेयर मेंबर होती है, ठीक है, उसको बोलते हैं प्लूरल, प्लूरल मेम्ब्रेन, ठीक है। मतलब समझो ये लंग्स है, ठीक है, ये अराउंड प्लूरल मेम्ब्रेन रहेगा, ठीक है। इसका क्या काम रहेगा? ऑब्वियसली प्रोटेक्शन रहेगा, है ना।
ये दो मेम्ब्रेन हो गया, ठीक है। और इसके बीच में रहता है प्लूरल फ्लूइड। आउटर को बोलेंगे पराइटल पराइटल मेम्ब्रेन, इनर को बोलेंगे विसरल मेम्ब्रेन, ठीक है। इनका रोल क्या होगा, ताकि जब लंग्स एक्सपांड होता है और कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट करके रखना, ठीक है। और ये लिक्विड के लिक्विड का क्या रोल होगा, फ्रिक्शन कम हो जाना, ठीक है, ताकि वो एक्सपांड हो और कॉन्ट्रैक्ट हो, तो ये दो मेंबर मेम्ब्रेन्स के बीच में फ्रिक्शन ना हो। सेम स्ट्रक्चर आपने ब्रेन में भी देखा होगा, मेनिंजेस होते हैं, मेनिंजेस के बीच में भी सी एन एस रहता है, सेरेब्रल फ्लूइड रहता है, हैं? ठीक है। अभी हम चलते हैं एल्वेलाई पे। एल्वेलाई का स्ट्रक्चर भी रहेगा, एक मिनट। अच्छा, ये लैरिंग्स का डायग्राम है, चाहे तो आप ये भी निकाल सकते हो अगर लैरिंग्स के बारे में पूछा तो, ठीक है। अब ये लैरिंग्स में देखो, यहाँ पे एपिग्लोटिस बताया था, ठीक है, पर ये देखो एक हायोइड बोन है, ठीक है। हायोइड बोन के बारे में जस्ट मैं ब्रीफली बताता हूँ, इसका ज़्यादा रोल नहीं होता, इसका रोल हमारे एंसेस्टर में होता है। जब एंसेस्टर रेप्टाइल या फिर फिशेस वगैरह वहाँ से डेवलप हुए थे, ठीक है, तो हायोइड का बहुत रोल रहता है जॉ बन जाना, क्योंकि ये जॉ को सपोर्ट करने के, ब्रेस करने के लिए हायोइड बोन बहुत इंपॉर्टेंट है। और बाद में वो वेस्टिजियल, कोई बोलते वेस्टिजियल हो जाता है क्योंकि वो उसका किसी के साथ आर्टिकुलेशन नहीं है, इसलिए कभी हम जब बोन्स को गिनते हैं तो हायोइड को गिनते नहीं है क्योंकि वो आर्टिकुलेटेड नहीं रहता किसी से, ठीक है। ये हो गया हायोइड बोन। बाकी आपको देखा है ट्रकियल कार्टिलेज में ट्रकिया है ये, ठीक है, ये एडम्स एप्पल भी बोलते हैं उसको, लैरिंग्स, ठीक है, लैरिंग्स को। ये आगे वाला डायग्राम देखते हैं ट्रकियल को डिस्क्राइब करने के लिए। हाँ, ओके, अल्वेलाई, ठीक है। देखो अल्वेलाई एक ग्रेप जैसा एक बैग होता है, एकदम माइन्यूट होता है, ठीक है, और थिन मेंबर होते हैं, उसका एक मेंबर थिन स्क्वैमस लेयर से बना रहता है, स्क्वैमस एपिथेलियम से। अभी स्क्वैमस के बारे में आपको बताता हूँ। स्क्वैमस मतलब फ्लैट सेल्स, एकदम फ्लैट, ठीक है, और ये सिंगल लेयर रहता है with basement membrane. Basement membrane एक प्रोटीनिशियस मेम्ब्रेन होता है, ओके, सेल्यूलर नहीं होता। ये उसका वॉल रहती है एल्वेलाई की, ठीक है। अभी इसमें आपको दिख रहा होगा, ये हो गया एल्वेलाई, यहाँ से लेके ये पूरा एल्वेलाई है, ठीक है, और इसके अराउंड है कैपिलरीज, ओके, प्लूरल कैपिलरीज बोल सकते हो इसको। प्लूरल का मतलब रिलेटेड टू लंग्स, ठीक है। अभी आप देख सकते हो, देखो एक ही लेयर है, वन टू थ्री सेल्स के, ठीक है, स्क्वामस के। और जो कैपिलरीज है देखो वो भी सिंगल लेयर्ड है, ठीक है, they are also made up of squamous epithelium, okay. अभी जो इतना थिन लेयर है ये दोनों मिला के हम बोल सकते हैं रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन। किसके? Squamous epithelium lining of alveoli plus squamous epithelium lining of this capillary, okay. क्यों? क्योंकि इतने थिन होते हैं कि इसके अराउंड अक्रॉस गैसेस एक्सचेंज हो सकता है, ठीक है। अगर आपको एल्वियोलाई के बारे में अगर आया तो आप ये भी डायग्राम दे सकते हो, ओके, या फिर आप डायग्राम ऐसा बना सकते हो कि एक ग्लोबुलर स्ट्रक्चर रहता है, like a grapes bunch, thin wall रहती है, ठीक है, is surrounded by pleural capillaries, ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो आप एल्वियोलाई देखे, बाद में उसके फंक्शन देखा, क्या गैसेस एक्सचेंज में काम आता है, मेन यूनिट होता है लंग्स का जो गैसेस एक्सचेंज में काम आता है। अभी नेक्स्ट अपन स्ट्रक्चर देखेंगे वो है डाय डायफ्राम। देखो ये ब्रीदिंग का डायग्राम है, इसमें डायफ्राम है, ठीक है। ये देखो ये डायफ्राम एक छोटा सा मस्कुलर एक मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, जो प्लूरल कैविटी मतलब थोरासिक कैविटी बोल सकते हो उसको, थोरासिक कैविटी या प्लूरल कैविटी को एब्डोमिनल कैविटी को से सेपरेट कर देता है, ठीक है। देखो ये पर्दा यहाँ पे लिख देता हूँ, ये पर्दा है, पर्दे की तरह होता है, ठीक है। जब वो रिलैक्स रहते हैं, वो मसल रिलैक्स होते हैं, वो डोम शेप रहते हैं ऐसे, यहाँ पे सॉरी ये रिलैक्स स्टेट है उसकी, ठीक है। और जब वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो स्लाइटली फ्लैट रहते हैं या कम डोम शेप रहते हैं। यहाँ पे एकदम फ्लैट दिखाया नहीं है, पर हाँ ये रिलैक्स स्टेट है उसकी, ठीक है। ये कुछ ज़्यादा ही ऐसा बताया है, पर आप इतना कर सकते हो, ठीक है, थोड़ा सा फ्लैट रहते हैं। अभी इसका इम्पोर्टेंस क्या है, ये ब्रीदिंग को असिस्ट करता है, ठीक है। मतलब हम इनहेल करेंगे तो लंग्स बड़ी होंगी, ठीक है, उसमें प्रेशर बढ़ जाएगा, ठीक है। अगर बढ़ जाएगा उसको क्या बोलते हैं उसको ऑक्यूपाई कर रखने के लिए उस केज में, तो डायफ्राम थोड़ा सा नीचे जाएगा, इसको असिस्ट करता है ताकि वो भरे, लंग्स एयर से भरे। और जब हम इंस्पिरेशन करते हैं, एक्सपिरेशन करते हैं, हम छोड़ देते हैं, ठीक है, तब वो रिलैक्स हो जाता है। कैसे? रिलैक्स, ओरिजिनल डोम शेप उसका स्ट्रक्चर हो जाता है। ये उसका है, मतलब उसका फंक्शन बता दिया, उसका स्ट्रक्चर बता दिया, उसका लोकेशन बता दिया, ठीक है। दो थोरेसिक और एब्डोमिनल कैविटी के बीच में उसको सेपरेट कर देता है, मस्कुलर होता है, ठीक है। उसका फंक्शन क्या है, उसका ब्रीदिंग में ब्रीदिंग में फंक्शन है, असिस्टेंट ब्रीदिंग। ओके, अभी आगे देखते हैं। ओके, अभी देखते हैं मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग। उसके पहले देखते हैं कि respiration में क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं और respiration मतलब क्या। Respiration हम क्या बोल सकते हैं, इसमें आपको स्टार्टिंग में बता दिया, आप उनको सेलुलर respiration में ज़्यादा रोल नहीं है, फिर भी इसमें है, थोड़ा सा दिया हुआ है, अपन थोड़ा सा ही बात करेंगे उस बारे में, ठीक है। तो क्या है ब्रीदिंग मतलब gases exchange plus A T P synthesis, ये कंप्लीट बोल सकते हैं respiration, ठीक है। ये पार्ट है सेलुलर। तो respiration को चार पार्ट में डिवाइड कर दिया है इन्होंने, ठीक है। प्लस पहला है ब्रीदिंग, सेकेंड है एक्सटर्नल respiration, थर्ड है इंटरनल respiration, लास्ट है सेलुलर respiration. ओके, हम इसको एक एक करके देखते हैं। पहला तो ब्रीदिंग आपको बताया, ब्रीदिंग किस चीज़ के बारे में है कि एयर बाहर से अंदर लंग्स तक कैसे जाएगी, एयर to lungs, इसका उतना ट्रांसपोर्ट है, that is covered in breathing. External respiration में ब्रीफली बता देता हूँ आपको, आगे बता दूंगा कैसे। Gases exchange between alveoli and capillaries, pleural capillaries. Internal respiration में क्या होगा, सी ओ टू और ओ टू ट्रांसपोर्ट करेगा कौन, आर बी सी और प्लाज्मा। कहाँ तक, सेल्स तक, टू एंड फ्रो। जो ऑक्सीजन सेल्स को देगा उसका कार्बन डाइऑक्साइड बना हुआ लेके जाएगा कौन, आर बी सी और प्लाज्मा। ये सेलुलर respiration में ए टी पी फॉर्म होगा, किससे, जो ऑक्सीजन सेल के अंदर चला गया है उससे ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होगा और फिर एनर्जी रिलीज होगी इन फॉर्म ऑफ ए टी पी और कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। ठीक है, अभी चलते करते हैं ब्रीदिंग, ब्रीदिंग के बारे में, इसका मैकेनिज्म। ओके, अभी इसके मैकेनिज्म क्या होगा। पहली बात आपको पता है कि ये फिजिकल प्रोसेस है, ठीक है, मतलब इसमें कोई केमिकल रिएक्शन होती नहीं है। ओके, सच पहला इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, this is a physical process. Okay, क्यों ये फिजिकल प्रोसेस है, क्योंकि ये प्रेशर ग्रेडियंट के ऊपर डिपेंड होता है। प्रेशर ग्रेडियंट क्या प्रोसेस इसमें इन्वॉल्व होते हैं, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन। चलो एक एक कर देते हैं। अब फिजिकल प्रोसेस मतलब आपको बता दिया, फिजिकल प्रोसेस मतलब हम सांस अंदर लेते हैं, सांस बाहर लेते, is a physical process, mechanical process, इसमें कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होती ज़्यादा। ठीक है, प्रेशर ग्रेडियंट मतलब अगर मैं पानी ऊपर से नीचे डालूं, ठीक है, मतलब क्या होगा, यहाँ पे ग्रेडियंट कैसा है, ऐसा है, ठीक है, पानी जाएगा अलोंग the gradient, क्योंकि इसमें ज़्यादा पोटेंशियल एनर्जी है, इसमें कम है, ठीक है। अगर मैं बलून को फुलाऊंगा, ठीक है, और बाद में छोड़ दूंगा, तो ऐसा थोड़ी होगा कि बाहर का हवा अंदर आएगा अपने आप, अंदर की हवा बाहर जाएगी, क्योंकि उस समय बलून के अंदर प्रेशर ज़्यादा है और बाहर कम है, इसके बाहर चले जाएगा। इसको बोलते हैं प्रेशर प्रेशर ग्रेडियंट, क्योंकि बलून और एयर के बीच में प्रेशर ग्रेडियंट मतलब एक डिफरेंस तैयार हुआ। और एक बार रूल याद रखो, ऐसा प्रेशर ग्रेडियंट आया तो कभी भी higher pressure to lower pressure जाएगा हवा, ठीक है, वो वही मैकेनिज्म इसमें इन्वॉल्व होती है, ठीक है। और इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन तो आपको बता दिया स्टार्टिंग में क्या होता है, ठीक है। अब ये इसका मैकेनिज्म करते हैं, मैं इस और एक मैं ऐड करता हूँ, ओके। अभी हम पहले चालू करते हैं इंस्पिरेशन के बारे में। इंस्पिरेशन में क्या होता है, ठीक है। इंस्पिरेशन मतलब हवा अंदर ले रहे हैं हम, ठीक है। डायफ्राम है वो फ्लैट हो जाता है, फ्लैट मतलब कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट, ओके, मतलब डायफ्राम फ्लैटेंस, ओके। और उसके साथ क्या होता है, तो इंटरकोस्टल मसल्स होते हैं। इंटरकोस्टल मतलब रिब्स के बीच में जो मसल्स होते हैं, ओके, उसको इंटरकोस्टल मसल्स बोलते हैं। इस डायग्राम में आपको ध्यान से दिखेगा, देखो ये वाले, ये रिब, ये तो स्टर्नम है, ये रिब्स है, ये जो मसल्स होते हैं ये वाले, ये ये मसल्स, ये मसल्स, इसको बोलते हैं इंटरकोस्टल मसल्स, ठीक है। चलो आपको समझ में आया कि इसमें लिख लेता हूं मैं, इंटरकोस्टल मसल्स। तो इसमें क्या होगा, इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे।
ओके, मेरे से जेड क्यों हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट्स, ठीक है, diaphragm flattens, intercostal muscles contracts. इसके वजह से क्या होता, जो अपना थोरेसिक केज है, ठीक है, मतलब रिब्स पकड़ के, स्टर्नम पकड़ के जो एपरेटस केज है वो थोड़ा सा आगे जाता है। देखो हम सांस लेते हैं तो कैसे ये फूलता है, ठीक है, और सांस छोड़ते हैं तो अंदर चला जाता है, ठीक है। वैसे ही वो फूलता है, मतलब बाहर की तरफ होता है, आउटवर्ड्स एंड अपवर्ड्स, मतलब rib cage moves outwards and upwards. Okay, जब आउटवर्ड और अपवर्ड जाता है, ठीक है, तो थोरेसिक कैविटी, थोरेसिक रिब के अंदर जो कैविटी है, ओके, वो थोड़ी बढ़ जाती है, ठीक है। यहाँ लिख, यहाँ पे लिखता हूँ थोरेसिक कैविटी वॉल्यूम इंक्रीजेस, ओके। अभी थोड़ा सी कैविटी वॉल्यूम बढ़ गई, ठीक है, रिब केज की वॉल्यूम बढ़ गई, तो लंग्स को कैसा बहुत जगह है, ठीक है, एक्सपांड होने को, मतलब उसके ऊपर प्रेशर कम हो जाता है लंग्स के ऊपर, okay. Pressure on lungs and thorax decreases. अभी आपको बताया प्रेशर ग्रेडियंट के बारे में, ठीक है, इसमें प्रेशर कम हुआ मतलब प्रेशर कम और बाहर प्रेशर ज़्यादा है, तो एयर कैसे आएगी, अंदर घुसेगी। Air moves along pressure gradient into lungs, okay, कहाँ से, बाहर से एयर। ये हुआ मैकेनिज्म इंस्पिरेशन का, ठीक है। देखो ठीक है, अभी एक्सपिरेशन में कैसा होगा, पूरा उल्टा, पूरा उल्टा इसका जाएगा। ठीक है, मैं एक्सपिरेशन में करता हूँ अभी। ओके, अभी एक्सपिरेशन में पूरा उल्टा, उसमें क्या हुआ था, फ्लैट हुआ था, अभी इसमें क्या होगा, डोम शेप होगा। डोम शेप मतलब relaxes, relaxes, that is dome shape, dome shape हो जाएगा और इंटरकोस्टल मसल्स रिलैक्स हो जाएंगे। ओके, इंटरकोस्टल मसल रिलैक्स होगा तो रिब केज उस उसमें क्या होगा, अपवर्ड फॉरवर्ड। ओके, वो इनवर्ड, इस बार इनवर्ड होगा और डाउनवर्ड होगा रिब केज। ठीक है, इनवर्ड और डाउनवर्ड होगा। तो इसमें क्या होगा, वॉल्यूम थोरैक्स का थोड़ा कम होगा क्योंकि रिब केज इनवर्ड मूव हो रहा है। ठीक है, रिड्यूस। अभी उसमें वॉल्यूम कम होगा, ठीक है, मतलब लंग्स को ज़रा एक्सपांड होने के लिए जगह ही नहीं है, उसके ऊपर प्रेशर आ जाएगा ज़्यादा। ठीक है, उसका मतलब क्या होगा, जो लंग्स के अंदर जो एयर है वो भी प्रेशर में आ जाएगी। ठीक है, तो pressure of air increases, inside lungs increases. और फिर से प्रेशर ग्रेडियंट आएगा क्या, always moves from air, always moves from area of high pressure to low pressure. अब ये प्रेशर लंग्स में बाहर है, लंग्स में ज़्यादा है और बाहर कम है, मतलब लंग्स से बाहर चला जाएगा हवा।
ठीक है, एक बार इस चीज में नजर मार लो आप, मैं आपको इंस्पिरेशन वाला मैकेनिज्म दिखाता हूँ। देखो, ओके, ठीक है, अभी हम चलते हैं एक्सटर्नल respiration पे। एक्सटर्नल respiration में क्या होता है? Gases exchange from alveoli to blood capillary and blood capillary to alveoli. ठीक है, ये मैकेनिज्म होता है। अभी उसको सीरियस में देखते हैं हम क्या होता है। ठीक है, अभी एल्वियोलाई का एपिथेलियम किससे बना हुआ है? Squamous. Epithelium, okay, with basement membrane. Okay, capillaries रहते हैं, वो कौन सा बना हुआ है? वो भी स्क्वामस। वो स्क्वामस से बने रहते हैं विथ बेसमेंट मेम्ब्रेन, है ना। अब ये दोनों मिला के क्या होगा? Respiratory membrane. ठीक है, और इस रेस्पिरेटरी मेम्ब्रेन के अक्रॉस कैसे एक्शन होते हैं, ठीक है, win in mode of diffusion. Diffusion मतलब अगर बलून में हवा है, ठीक है, और उसको पिन मारी, ठीक है, तो कैसा वो डिफ्यूजन की तरफ चला जाएगा, ठीक है, from higher pressure to lower pressure. वही मैकेनिज्म इस यहाँ पे होता है, पर इसमें हम वर्ड यूज़ करेंगे पार्शियल प्रेशर, ठीक है, partial pressure of oxygen and partial pressure of carbon dioxide. तो ये जो डायग्राम है, इस डायग्राम की मदद से आपको बताता हूँ। हाँ देखो क्या होता है बेसिकली, समझो कार्बन डाइऑक्साइड ले लो पहले, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। अभी जो एयर अंदर, ठीक है, और जो भी कार्बन डाइऑक्साइड है कैपिलरीज में, इन दोनों दोनों को हम कंपेयर करते हैं, ठीक है। C O two in alveoli, okay, alveoli air बोलते हैं, ठीक है, और C O two in capillaries. Basic बताओ, हमको कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना है बॉडी के बाहर या अंदर लाना है? हमें छोड़ना है क्योंकि वो वेस्ट प्रोडक्ट है, हमें नहीं चाहिए कि वो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर एक्यूमुलेट हो, ठीक है। तो किस में ज़्यादा रहेगा कार्बन डाइऑक्साइड बताइए? एल्वियोलाई में। कैसे? क्योंकि जो सॉरी कैपिलरीज में, ठीक है, कैपिलरीज में कैसे? क्योंकि वो पूरा बॉडी बॉडी में जाके घूम के कार्बन डाइऑक्साइड उठा के लेके आया है, ठीक है, तो इसलिए उसमें पार्शियल प्रेशर रहता है फोर्टी फाइव, ठीक है, एम एम एच जी। और एल्वियोलाई के एयर में कितना रहेगा? Forty M M H G, ठीक है। तो एयर कहाँ से मूव होगी, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से मूव होगा? Higher pressure gradient to lower pressure gradient, है ना। तो कैपिलरीज से इसमें आएगा एयर, और कैप इधर आया एल्वियोलाई में तो जाएगा ब्रोंकियोल्स ब्रोंकियोल्स में, ब्रोंकियोल्स से जाएगा ब्रोंकस में, ब्रोंकस से आएगा ट्रेकिया में, ट्रेकिया से नोज में, नोज से बाहर एक्सपेल्ड, ठीक है। ये मैकेनिज्म है, ठीक है। अभी वैसा ही ऑक्सीजन के बारे में बात करूं तो कैसा रहेगा? ऑक्सीजन इन अल्वियोलाई एयर, ठीक है, और ऑक्सीजन इन ब्लड कैपिलरीज, ऑक्सीजन एल्वियोलाई ज़्यादा होगा क्योंकि हमें पता है एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन ज़्यादा है, around twenty to twenty six percentage, और कार्बन डाइऑक्साइड बहुत कम है, पॉइंट में, डेसिमल्स में तो जीरो पॉइंट ऐसा कुछ है, ठीक है। तब आपको पता है जो हम एयर अंदर लिए एल्वियोलाई में, ठीक है, उसमें ऑक्सीजन ज़्यादा है, मतलब उसका पार्शियल प्रेशर ज़्यादा है, ठीक है। अप्रोक्सीमेटली रहता है एक सौ एक या एक सौ सात, एक सौ एक से एक सौ सात अच्छी, ठीक है। और इधर रहता है forty forty M M H G इसमें, कैपिलरीज में, ठीक है। तब बताओ कहाँ से कहाँ जाएगा, और फिर higher gradient to lower gradient, फिर यहाँ पे जाएगा, ठीक है। जो एल्वियोलाई से एयर है इसमें डिफ्यूज होएगा, कैपिलरी के ब्लड में मिक्स होएगा, ठीक है, और फिर कहाँ जाएगा, बॉडी के अंदर। तो वही प्रोसेस इसमें बताइए। देखो इसमें कैपिलरी से आया ब्लू मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, उससे ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड चला गया बाहर, ठीक है, आउट ऑफ our system, ठीक है। और फिर जो एयर ली है उसमें जो ऑक्सीजन है वो इसमें आ गए आर बी सी में, ठीक है, और यार थोड़ा सा प्लाज्मा में, और चले गए हमारे बॉडी सिस्टम में सेल्स को प्रोवाइड करने के लिए। वही सिस्टम है। ये हुआ आपका external respiration, internal respiration. Okay, आगे बढ़ते हैं, अभी इंटरनल respiration पे जाते हैं। देखो इंटरनल respiration बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरनल respiration इतना इंपॉर्टेंट कि एम एस सी अगर आप कर रहे हो या बी एस सी कर रहे हो उसमें भी आएगा, जब यू पी एस सी कर रहे हो तभी आएगा, जब आप नीट कर रहे हो तभी आएगा, और डॉक्टर बनेगा तभी भी आएगा, ठीक है। क्योंकि इंटरनल respiration बहुत है, क्योंकि ये होता है आर बी सी के लेवल तक, ठीक है, सेलुलर लेवल तक होता है, सेल के अंदर नहीं पर सेल से पहुंचने तक, कैसे ऑक्सीजन वहां तक पहुंचता है, ठीक है, उसके बारे में। ओके, देखो आपको इतना पता होना चाहिए, सब अपने ब्लड में रेड कलर की होता है, ऑब्वियसली उसके अंदर आर बी सी होता है। आर बी सी के अंदर क्या होता है, एक मेटल और प्रोटीन होता है, जो मेटल और प्रोटीन से बना रहता है, हीमोग्लोबिन, ठीक है। अभी हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर आपके सिलेबस में तो नहीं है, फिर भी एक जस्ट मैं एकदम ओवरऑल बताता हूँ हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ठीक है। खाली याद रखिए ताकि आपको मैं बताऊंगा वो बहुत आसान लगे। चार सब यूनिट्स होते हैं, इसके प्रोटीन, ग्लोबुलर प्रोटीन के, ठीक है। उसका एक रहता है बीटा, दो बीटा होते हैं, बीटा चेन होते हैं और दो अल्फा चेन होते हैं। खाली याद रखो, खाली अगर नहीं रखना है तो मत रखो, ठीक है। और हर सब यूनिट के बीच में आयन कंटेनिंग कंपाउंड रहता है, उसको हीम बोलते हैं, हीम। मैं रेड कलर यूज करता हूँ, ये हीम। और हर हीम के बीच में आयन होता है, ठीक है। मतलब कितने आयन हो गए? चार आयन हो गए। अब जब ऑक्सीजन ब्लड में चला जाता है तब हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड होता है। तो एक हीमोग्लोबिन में चार हीम है, ठीक है, और हर हीम में चार आयन है, मतलब कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बाइंड करेंगे? चार, ठीक है। तो हम जब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन से मिलता है तब हम डिमार्क कर डिमार्केट करते हैं कि H B okay O two four times, तो चार हो गए। पर आप ये भी लिख सकते हो, ऐसा भी लिख सकते हो, ये भी कोई गलत नहीं है, ठीक है। ये चाहे ये लिखो या ये लिखो, एक ही चीज़ हुआ। हमें फिजियोलॉजी के टर्म में ये टर्म भी यूज़ करते हैं, ठीक है। पर आपके सिलेबस में अगर आपको डर लग रहा है कि इसका अगर पता नहीं चलेगा, एग्जामिनर को कुछ पता नहीं है, ठीक है, तो आप यही लिख लो सेफर साइड, ठीक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इंटरनल रेस्पिरेशन की तरफ चले जाते हैं। आगे क्या है देखते हैं इसके बारे में। ओके, ठीक है, आपको ये समझ में आया कि ऑक्सीजन कैसे बाउंड बाइंड करता है। अभी देखेंगे कि कितना बाइंड करता है और किस में ज़्यादा बाइंड करता है। देखो, पचानवे टू सत्तानवे परसेंट जो ऑक्सीजन आता है वो हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करता है, बाइंड टू हीमोग्लोबिन। और थोड़ा सा seven to three percent okay oxygen plasma में मिक्स हो जाता है, ठीक है। जैसे हम पानी में बोलते हैं ना, पानी में ऑक्सीजन रहता है, डिजोल्व पानी रहता है, ऑक्सीजन डिजोल्व रहता है, उसी तरह प्लाज्मा भी एक पानी है, उसमें भी डिजोल्व हो जाता है, डिजोल्व। ये खाली आंकड़ा याद रखो, आपको कभी ऐसे वाइवा में पूछ सकते हैं आपको, ठीक है। अभी देखेंगे ये फैक्टर्स कौन से कौन से फैक्टर्स है उसके ऊपर ये कि, कितना बाइंड करेगा हीमोग्लोबिन के ऊपर, उसको बोलते हैं saturation. Haemoglobin oxygen haemoglobin saturation, कितना आसानी से कितना ज़्यादा वो बाइंड कर सकता है, ओके। वो देखेंगे देखेंगे कि वो किस फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड है। तो उसके लिए नया स्लाइड ऐड करता हूँ।
Oxygen saturation of haemoglobin depends. ये क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं आपको। पहला तो एक पहला इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कितना है, ठीक है, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन। जब पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन बढ़ेगा उतना बाउंड इतना ज़्यादा कर पाएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर hundred M M H G रहेगा एयर में ऑक्सीजन, तो कहीं जाके ninety five to ninety seven percent oxygen haemoglobin के साथ बाइंड करेगा, ठीक है। इसका अगर प्रेशर गिर गया, ठीक है, फिफ्टी या थर्टी और नीचे, ठीक है, तो कुछ थर्टी फाइव परसेंट तक बाइंड करेगा, ठीक है। इसलिए बोलते हैं ना हम कभी ऊपर चले जाते हैं, हाई एल्टीट्यूड में चले जाते हैं, उसमें partial pressure of oxygen air में बहुत कम रहता है, थिन एयर होती है, तो हमने सांस फूल जाती है, लंग एक्सपांड होते हैं, ताकि बाबा जितना हो सके उतना ऑक्सीजन लेने की कोशिश करता है, ठीक है, आजू बाजू जितना भी एयर मिला, इसलिए वो एक्सपांड होता है अपन। तो ये उसका रीज़न है, क्योंकि हमेशा इतना तो ऑक्सीजन सैचुरेशन होना चाहिए अगर इंसान को जीना है। अगर वो नहीं है, थिन एयर जैसे लद्दाख वगैरह इस एरिया में हीमोग्लोबिन ज़्यादा रहता है बॉडी में, ओके। जैसे उन देखा होगा आपने हिमालय वाले लोगों के गाल लाल लाल होते हैं क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन ज़्यादा रहता है, उसको पॉलीसाइथेमिया भी बोलते हैं, ठीक है, इन मेडिकल टर्म। तो आपकी ज़रूरत नहीं, खाली मैं बता रहा हूँ क्योंकि हीमोग्लोबिन का सैचुरेशन होने के लिए, ठीक है, ये इसका पार्शियल प्रेशर होना ज़्यादा ज़रूरी है, या फिर हीमोग्लोबिन ज़्यादा होना चाहिए ब्लड में, ठीक है। ये आपको बता दिया, ये एक फर्स्ट फैक्टर है। अभी सेकेंड फैक्टर, सेकेंड फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, partial pressure of carbon dioxide, ठीक है। देखो जैसे ब्लड में या सॉरी अपने एयर में कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल अगर बढ़ गया, ठीक है, अगर बढ़ गया ब्लड में या फिर एयर में, तब ऑक्सीजन सैचुरेशन ऑफ हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, ठीक है। तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि P C O two is inversely proportional to oxygen saturation of haemoglobin, ठीक है। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड करता है, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट करके किसना प्लाज्मा के, मतलब आर बी सी के वाटर के साथ या और प्लाज्मा के वाटर के साथ रिएक्ट करती है, क्या बनता है, कार्बोनिक एसिड, ठीक है, कार्बोनिक एसिड अनस्टेबल है, वो फिर से डिसोसिएट होके क्या बनेगा, H plus bicarbonate ions, bicarbonate और प्रोटॉन्स। ठीक है, अब ये जो प्रोटॉन है वो क्या करता है, जो आपको बताया, ये जो स्ट्रक्चर बताया आपको ग्लोबुलर हीमोग्लोबिन का, ठीक है, उसके आयन आयन रहेगा बीच में, इसके अराउंड इसके प्रोटीन को अटैच होके क्राउड कर देता है, उसके वजह से ऑक्सीजन जा नहीं पाता। वो बोलता है अरे कैसे जाऊँ, हीमोग्लोबिन मतलब आयन के पास कैसे जाऊँ, ऑलरेडी हाइड्रोजन ने उसके साथ में बाइंड करके गर्दी कर दी है, ठीक है, वो जा नहीं पाता ऑक्सीजन उसके पास। इसलिए अगर हाइड्रोजन आयन बढ़ गया या फिर कार्बन डाइऑक्साइड के वजह से या फिर किसी भी वजह से, मतलब एसिडिटी बढ़ गई है ना, एसिडिटी है ना, या फिर दूसरा टर्म बोल सकते हैं पी एच कम हो गया, तब ऑक्सीजन सैचुरेशन कम हो जाता है। ठीक है, ये टर्म है। और इस चीज को भोर इफेक्ट भी बोल देते हैं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ भोर इफेक्ट। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा फैक्टर है टेम्परेचर। देखो हमें इतना पता है एंजाइमेटिक रिएक्शन के लिए एक टेम्परेचर होना ज़रूरी है। ठीक है, ऐसा भी नहीं कि हम low super critical low temperature के ऊपर कोई एंजाइमेटिक रिएक्शन चालू मतलब कैरी ऑन कर सकते हैं। एक नॉर्मल टेम्परेचर बॉडी में हीमोस्टेसिस रहता है, मतलब टेम्परेचर मेंटेन रहता है। पर अगर गलती से टेम्परेचर बढ़ गया हाइपोथेटिकली, ठीक है, बॉडी के अंदर नहीं बॉडी के बाहर, ऐसा समझ लो, तब जो हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन बॉन्ड अनस्टेबल हो जाता है और ये बाइंड नहीं कर पाता। ठीक है, तो हम क्या बोल सकते हैं, ऐसे टेम्परेचर बढ़ा, ठीक है, तो oxygen saturation of haemoglobin decreases. ठीक है, अभी आपको पी एच के बारे में बताऊं, बताने की जरूरत ही नहीं है, और एक अपन डाल सकते हैं उसमें पॉइंट। आपको एक बता दिया कार्बोनिक एसिड से पी एच बढ़ गया, सॉरी कम हो गया, मतलब एसिडिक हो गया। ठीक है, तो हम इसमें और एक पॉइंट लिख सकते हैं एसिडिटी और H plus ion concentration. ठीक है, वही अगर H plus ion concentration बढ़ेगा, ऑक्सीजन सैचुरेशन कम होगा। मैं आपको इसके पहले भी बता दिया, ठीक है। ये सारे फैक्टर्स है। और एक फैक्टर्स है कार्बन मोनोऑक्साइड। देखो कार्बन मोनोऑक्साइड का दो सौ टू दो सौ पचास टाइम ज़्यादा एफिनिटी होती है किसकी, हीमोग्लोबिन के लिए, ठीक है। किस किसके कंपैरिजन में, ऑक्सीजन के कंपैरिजन में। तो अगर कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड रहेगा तो ये बाइंड करके क्या बनता है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो ये अगर बन गया तो ऑक्सीजन बाइंड नहीं कर पाता है ना, क्योंकि हीमोग्लोबिन तो ऑलरेडी यूटिलाइज हो गया, ठीक है। तो इसके लिए मोस्टली दिया जाता है, उसका पार्शियल प्रेशर बढ़ाया जाता है, इसलिए वो बोलते हैं ना ऑक्सीजन मास्क लगाते हैं पेशेंट को, अगर कार्बोक्सी कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग हुआ रहेगा तो। तो ये क्योंकि पार्शियल ऑक्सीजन बढ़ा जाए तो ये बॉन्ड ब्रेक हो पाए, ठीक है। ये एक है। और एक तत्व है, ठीक है, का नाम है टू थ्री डाइफॉस्फोग्लिसरेट। ये भी वही रिलेशन है, अगर ये बढ़ेगा ऑक्सीजन सैचुरेशन ऑफ हीमोग्लोबिन कम होगा, ठीक है। अभी ये सब मैं रिलेशन बताया, ठीक है, किसका, ये सारे कंपाउंड्स का विथ ऑक्सीजन सैचुरेशन, ठीक है। तो इसको एक ग्राफ में भी प्लॉट कर सकते हैं, इसका नाम है ऑक्सीजन टेंशन, मतलब ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व, ठीक है। ये देखो अभी ये कर्व बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इसको कार्बन डाइऑक्साइड लेके बताया, मैं अलग अलग कंपाउंड लेके भी बता सकता हूँ, ठीक है। अभी कार्बन डाइऑक्साइड लेके आया तो यही आप रखिए। अब मैं बताता हूँ कैसे ये कर्व राइट साइड और लेफ्ट साइड शिफ्ट होता है, ठीक है। देखो अगर हाई कार्बन डाइऑक्साइड रहेगा मतलब लो पीएच, लो पीएच मतलब हाइड्रोजन आयंस ज़्यादा, ठीक है, हाइड्रोजन आयन बाइंड करते हैं हीमोग्लोबिन में, गर्दी कर देते, ऑक्सीजन बाइंड नहीं कर पाता, इसलिए जो भी सैचुरेशन होगा वो कम होगा, बराबर। देखो यहाँ पे कम मतलब इतना पार्शियल प्रेशर अप्लाई करने के बाद उतना सैचुरेशन हो पाया। तो समझो कार, कार्बन डाइऑक्साइड बहुत कम है और पीएच अल्कलाइन है, हाई पीएच मतलब अल्कलाइन पीएच, मतलब हाइड्रोजन आयन नहीं है, ठीक है, नहीं है हाइड्रोजन आयन, ठीक है, मतलब बेसिक। तब देखो कम पार्शियल प्रेशर में भी आपको ऑक्सीजन सैचुरेशन मिल जाता है, बराबर। और ये हुआ आपका नॉर्मल सी ओ टू में कैसा होता है। सेम चीज़ अगर आपको हाई सी ओ टू निकाल के, ठीक है, हाइड्रोजन आयन लिख सकते हो या या फिर आप कार्बन मोनोऑक्साइड लिख सकते हो, ठीक है, या फिर आप डी पी जी लिख सकते हो, ठीक है, ये सब आप इसमें अप्लाई करके लिख सकते हो। आपको समझ में आया कि कब राइट साइड कैसे शिफ्ट होता है, ठीक है, राइट साइड कब शिफ्ट होगा, लेफ्ट साइड कब शिफ्ट होगा, लेफ्ट साइड शिफ्ट अप होगा जब कंडीशन फेवरेबल होगी, ओके, ऑक्सीजन सैचुरेशन के लिए, और जब कंडीशन बेकार रहेगी, नहीं हो पा रहा है, ठीक है, अब ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन से बाइंड, तो राइट शिफ्ट होगी, ये चीज़ है। ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे देखता हूँ क्या है। ओके, नेक्स्ट है transport of C O two. ये डायग्राम है, पर इसके पहले मैं transport of C O two कैसे होता है उसके एक नई स्लाइड ऐड करता हूँ मैं। आपने ऑक्सीजन का देखा था, ठीक है, हीमोग्लोबिन से बाइंड करके ट्रांसपोर्ट होता है या फिर प्लाज्मा में मिक्स होकर ट्रांसपोर्ट होता है। वैसे कार्बन डाइऑक्साइड भी तीन फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। एक होता है कार्बन डाइऑक्साइड डायरेक्ट प्लाज्मा के पानी में डिजोल्व होता है और कार्बन कार्बोनिक एसिड बनाता है और कार्बोनेट आयन बनाता है, ठीक है। जैसे C O two plus H two O लिखो नीचे प्लाज्मा, ठीक है, क्या बनाता है H two C O three, unstable रहता है, ठीक है, यहाँ पे कोई एंजाइम नहीं है, ठीक है, मैं बताता हूँ आगे। H plus H C O three minus, ये बाइकार्बोनेट किसमें है, इन प्लाज्मा, ठीक है। अभी अभी जो सेकेंड चीज बनाने वाला हूँ, ठीक है, सेकेंड के पहले मैं थर्ड बताऊँ। सेकेंड है ना जैसा कॉम्प्लिकेटेड है पर बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंपॉर्टेंट। सेकेंड बताता हूँ मैं, ठीक है, उसको मैं थर्ड कर देता हूँ। कार्बन डाइऑक्साइड डायरेक्ट हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइन होएगा, ठीक है, to form carb amino haemoglobin. Carboxy haemoglobin है, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन जो कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट करने के बाद मिला था, इसमें carb amino haemoglobin, carb amino haemoglobin में कार्ब अमाइनो क्यों लिखा, क्योंकि वो आयन के साथ नहीं, जो ग्लोबुलर प्रोटीन सब यूनिट लिखे थे, ठीक है, उसके प्रोटीन के साथ अटैच होकर मिलता है ये, ठीक है, छोड़ दो इतना। अभी जो थर्ड है वो थोड़ा इम्पोर्टेंट है। देखो ये जो डायग्राम है, ठीक है, इसमें जो बताया है वो चीज़ मैं एकदम सिंपल डायग्राम है, यही डायग्राम, ठीक है, यही डायग्राम ये बाद में बताऊंगा, पर एक सिंपल छोटा डायग्राम से आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ओके, देखो ये वह एक कैपिलरी, कैपिलरी एक वॉल है, ठीक है, ये पूरा कैपिलरी है, ठीक है, ये टिश्यू है, यहाँ पे टिश्यू है। ओके, अभी समझो यहाँ पे टिश्यू लेवल पे क्या आता है, आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन, पार्शियल कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, टिश्यू लेवल यहाँ पे भी लिखते हो टिश्यू लेवल, ठीक है, और आर बी सी को मैं रेड में लिखता हूँ। ये रहा बहुत बड़ा आर बी सी, इमेजिन करो, इमेजिनरी डायग्राम है ये, ठीक है। अभी क्या होगा, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो अंदर आएगा, क्योंकि हायर कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन में आता है, ठीक है। तब क्या होगा, ये रिएक्ट करेगा अंदर के पानी के साथ, अंदर प्लाज्मा में पानी रहेगा, ठीक है, आर बी सी के प्लाज्मा में ये H two C O three बनाएगा, ठीक है। अभी ये जो H two C O three बनता है ये एंजाइम के वजह से बनता है, जो एंजाइम आर बी सी में रहता है, प्लाज्मा में नहीं होता। देखो यहाँ पे कोई एंजाइम नहीं लिखा, यही रिएक्शन हो रही है यहाँ पे भी। वो एंजाइम का नाम है कार्बोनिक एनहाइड्रेस, यहाँ पे लिख लेता हूं मैं, कार्बोनिक एनहाइड्रेस।
इस एंजाइम के प्रेजेंस में ये रिएक्शन हुई। इसलिए आपको पता है एंजाइम are biocatalyst, वो रिएक्शन को फास्टन कर देते हैं और इजी कर देते हैं, ठीक है। वो एंजाइम यहाँ पे नहीं था, इसी कारण इसी कारण ये जो इस तरह से जो कार्बोनेट बनता है वो बहुत कम रहता है, around seven percent, around seven percent, ठीक है। पर इस तरह से जो कार्बन, ये जो कार्बोनेट आयन बना, ठीक है, वो होता है अराउंड सेवेंटी परसेंट, इजीली हो जाता है। और जो कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन से जो अटैच होके कंपाउंड बना, ठीक है, कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन बना, ठीक है, डायरेक्ट हीमोग्लोबिन से रिएक्ट करने से, ये अराउंड होता है twenty three to twenty five percent, ठीक है, ये याद रखो। अभी देखो बाइकार्बोनेट बना, ठीक है, अभी फिर क्या, इस बाइकार्बोनेट को सेल से बाहर दिया जाता है। ये एक छोटा सा प्रोटीन रहता है, ठीक है, यहाँ पे, मतलब गेट कीपर प्रोटीन भी बोल सकते हैं, ठीक है, गेटेड प्रोटीन भी बोलते हैं। तो यहाँ से बाहर क्लोराइड आयन बहुत ज़्यादा रहेंगे। क्लोराइड के लिए मैं दूसरा कलर यूज करता हूँ। क्या होगा, एक क्लोराइड आयन अंदर आएंगे और वैसे ही कार्बोनेट आयन बाहर चला जाएगा, ठीक है। ये क्यों हुआ, देखो जो चार्ज बाहर चला जाता है सेल के, तो अंदर पॉजिटिव पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है। ये पॉजिटिव पॉजिटिव को नेगेटिव में जैसा बैलेंस करने के लिए फिर से कोई तो नेगेटिव एंटिटी होनी चाहिए। क्लोराइड एक नेगेटिव एंटिटी है, नेगेटिव चार्ज है, वो अंदर आएगा तो इसके अराउंड जो चार्ज है वो इक्विलिब्रियम बैलेंस हो जाएगा इसके लिए। और यहाँ पे क्लोराइड शिफ्ट हो रहा है, इसलिए इसको बोला जाता है क्लोराइड शिफ्ट, या इसको हैमबर्गर प्रिंसिपल फेनोमेनन भी बोलते हैं, ठीक है। समझ में आया? तो अल्टीमेटली कहाँ गया बाइकार्बोनेट आयन? प्लाज्मा में, ठीक है। इसी तरह इसी तरह ये जो नेक्स्ट डायग्राम है वो बता रहा हूँ मैं, ठीक है। देखो नेक्स्ट डायग्राम में कैसा हुआ, वही चीज़ बताया, ठीक है। देखो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्ट हुआ, ठीक है, बाइकार्बोनेट बना, ठीक है, बाइकार्बोनेट गया, ठीक है, जो हाइड्रोजन आयन है, ठीक है, वो बाइंड टू प्रोटीन, ठीक है, वो मैं बताता हूँ कैसे। पहले ये देखो, पहले इसे इसको कार्बन डाइऑक्साइड के पे फोकस करो, ये हाइड्रोजन के बारे में मैं बताता हूँ आगे। कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ गया, देखो जो क्लोराइड शिफ्ट था जो मैं बताया, क्लोराइड शिफ्ट, क्लोराइड शिफ्ट हुआ, वही चीज़, ठीक है। फिर क्या हुआ, ये हाइड्रोजन आयन का मैं बताता हूँ आगे क्या होगा, ठीक है। अभी देखो, और फिर दूसरा क्या है, कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन बना, देखो कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन भी बना। तीनों चीज़ें हुए जो मैं एकदम अलग अलग करके बताया, वो सारे चीज़ें इसमें बता दी है। ओके, कार्बन डाइऑक्साइड कैसे होता है टिश्यू से ट्रांसफर आर बी सी में, ठीक है। अभी इस हाइड्रोजन का क्या, हाइड्रोजन का इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अभी मैं बता इसी डायग्राम में जो मैं अभी निकाला था वही डायग्राम में। अभी देखो ये हाइड्रोजन आपको मैंने बताया था, जब हाइड्रोजन आयन ज़्यादा हो जाता है, इसका मतलब एसिडिटी ज़्यादा हो जाती है। हाइड्रोजन आयन क्या करता है, हीमोग्लोबिन के हीम के मतलब आयन के अराउंड गर्दी कर देता है, उसके साथ बॉन्ड बना के, ठीक है, ऑक्सीजन आ नहीं पाता उसके पास, बराबर। जब ये हाइड्रोजन आयन ज़्यादा हो गए, ठीक है, तो ऑलरेडी ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना हुआ था, ठीक है, ये देखो ये येलो कलर यूज़ करता हूँ, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना हुआ था, ये बॉन्ड टूट जाएगा, ठीक है, एफिनिटी कम हो जाएगी क्योंकि हाइड्रोजन आयन बढ़ गया है, टूट गया बॉन्ड। क्या हुआ, एच बी मतलब फ्री हीमोग्लोबिन प्लस ऑक्सीजन, ठीक है, ये ऑक्सीजन क्या करेगा, ये ऑक्सीजन जाएगा टिश्यू में, जो हमें चाहिए, सेल्स के पास क्या चाहना चाहिए, ऑक्सीजन। अभी ये हीमोग्लोबिन बना, ठीक है, अभी हीमोग्लोबिन पे ये हाइड्रोजन अटैच होगा, ठीक है, और एच बी एच फॉर्म होगा। समझ में आया? थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लग रहा है, आप चाहिए तो आप रिवाइंड करके देखिए, मैं सिंपल करके बताया क्योंकि उस डायग्राम में सब कुछ किचमिट आ गया तो आपको समझ में आया कौन सा क्या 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 हो रहा है, ठीक है। तो आपको उस डायग्राम को सिंप्लीफाई करके इस डायग्राम में आपको बताया कि क्या हो रहा है वहाँ पे, ठीक है। ये हो गया फाइनल प्रोडक्ट, ये हो गया आपका फाइनल प्रोडक्ट, ठीक है, डन। ये हुआ टिश्यू लेवल पे। अभी क्या होगा, ये आर बी सी जाएगा लंग्स के पास, लंग्स के पास क्या है, ज़्यादा अल्वेओलाई है, अल्वेओलाई के अंदर क्या है, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज़्यादा है, तभी उसमें उल्टा होगा। कैसे बताता हूँ, ये जो डायग्राम है ना, ये नेक्स्ट डायग्राम, इन दोनों के बीच में ही एक मर्ज कर देता हूँ स्लाइड, ठीक है। एट एल्वेओलाई लेवल, ठीक है। अभी वैसे ही मैं डायग्राम इधर ड्रॉ करता हूँ। ब्लड कैपिलरी, इसके अंदर आर बी सी, और ये हुआ एल्वेओलाई, ठीक है। इसमें क्या है, ज़्यादा ऑक्सीजन, यहाँ पे ज़्यादा ऑक्सीजन दिखाता हूँ, बहुत ऑक्सीजन है, ठीक है। अभी गेट कीपर बन गया। इसमें क्या था, एच बी एच बन चुका था, है ना, मैं दिखाया था, कहाँ गया, ये देखो एच बी एच बन गया था और बाइकार्बोनेट बाहर प्लाज्मा में था, ठीक है। जैसे ये ऑक्सीजन अंदर घुसता है, बहुत ऑक्सीजन आ जाते हैं, ठीक है, आर बी सी के अंदर, तभी H B H bond break हो जाता है, ठीक है, H B plus H plus ions हो गया। और जो कार बाइकार्बोनेट आयंस बाहर थे प्लाज्मा में, वो अंदर आ जाएंगे, विथ जो अंदर जो क्लोराइड आ गया था वो फिर से बाहर चला जाएगा। क्यों? नेगेटिविटी बैलेंस करनी है, इक्विलिब्रियम बैलेंस करना है, ठीक है। इसके लिए एक नेगेटिव बाहर आया, एक नेगेटिव अंदर आया, आ गया बाइकार्बोनेट। अभी ये और ये हाइड्रोजन आयन और बाइकार्बोनेट बना के क्या बनेगा, H two C O three, ठीक है, पूरा उल्टा चला जाएगा। और H two C O three unstable है, एसिडिक एनहाइड्राइट के मदद से, ठीक है, जो एंजाइम उस समय में बताया था पहले रिएक्शन में, उसके उसके प्रेजेंस के वजह से ये बनेगा H plus sorry H two O sorry H two O okay plus C O two. अब ये सी ओ टू बना, C O two expelled out in alveoli, ठीक है, हो गया। आपको समझ में आया कैसे हुआ? वाटर तो वाटर है, उसका कुछ नहीं फर्क पड़ता। अभी देखा आपने एट लेवल एट एल्वोलाई लेवल, ठीक है, ऑक्सीजन प्रेशर पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होता है, उसकी वजह से ये रिएक्शन हुई और जो कार्बन डाइऑक्साइड हुआ वो एक्सपेल्ड आउट, ये होता है एट एल्वोलाई लेवल। वही चीज़, ठीक है, वही चीज़ उस डायग्राम में बताई। प्लस जो बाइकार्बोनेट था, ठीक है, जो बाहर था प्लाज्मा में सेवन परसेंट वाला, वो भी इसी तरह से अंदर जाके बाहर चला जाएगा। प्लस जो कार्बामाइनो हीमोग्लोबिन बना था वो भी ऑक्सीजन के प्रेजेंस में टूट जाएगा, ठीक है। क्या बनेगा? कार्बन डाइऑक्साइड और फ्री हीमोग्लोबिन, ठीक है। ये भी कहाँ जाएगा? बाहर एल्वियोलाई में, और फिर एक्सपिरेशन में वो कंप्रेस होएगा लंग्स और बाहर चला जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, है ना। यहाँ लिख देता हूँ बाहर बाहर, समझ में आया? ओके। अब ये फ्री हीमोग्लोबिन बना, वो तो आराम से ऑक्सीजन के बाइंड हो जाएगा। यहाँ पे पीला पीला कलर यूज करता हूँ, है ना, देखो, ठीक है, यही चीज़ है, ठीक है। थोड़ी गिचमिड हुई है, पर आपको समझाने के लिए आप रिवाइज कर, थोड़ा सा रिवाइंड करके फिर इससे आप देख सकते हो मैंने क्या बताया, वही चीज़ इस डायग्राम में आपको दी है, ठीक है। देखो क्लोराइड बाहर गया, कार्बोनेट अंदर आया, वही चीज़ फिर कार्बन डाइऑक्साइड फिर चला गया बाहर एल्वेलस में, एल्वेलाई में, ठीक है। तो चाहे तो ये डायग्राम निकालो या फिर मेरा डायग्राम निकालो, पर तो ये ज़रा क्लीन दिखता है, खाली समझाने के लिए मैंने अपना डायग्राम दिखाया आपको, ओके, ठीक है। फिर भी नेक्स्ट देखते हैं क्या है, ठीक है। एक चीज़ एक चीज़ रह गई है, ठीक है, खाली टर्म्स है, मतलब मगब वाली चीज़ है ये, लंग्स वॉल्यूम के बारे में, वो मैं एक स्लाइड ऐड करता हूँ, ठीक है। अभी लंग्स वॉल्यूम के बारे में बात करते हैं। इसमें पहला है टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम मतलब वो volume of air is present in our lungs, okay, when you are respiring normally. Normally हम रेस्पायर कर रहे हैं, वो कितना अंदर जा रहा है एयर, मतलब इंस्पायर हो रहा है, और कितना एक्सपायर हो रहा है, उतना amount of air, that is nothing but tidal volume, ठीक है। क्या लिखेंगे? Normal breathing, in normal breathing amount of air inspire और एक्सपायर्ड बाय लंग्स, ठीक है। वैसा एक सेकेंड कॉन्सेप्ट है, ठीक है, inspiratory reserve volume. Inspiratory reserve volume में क्या होता है, जब हम ज़्यादा मैक्सिमम, ये मैक्सिमम वैल्यू है, मतलब हम जानबूझ के इंस्पिरेशन कितना लेंगे उतना जो एयर की वॉल्यूम अंदर जाएगी that, okay. तो इसमें डेफिनेशन हम क्या लिख सकते हैं, amount of air inspired forcefully, ठीक है। इन दोनों की वैल्यू भी रहती है, ठीक है। अराउंड ये पाँच सौ एम एल रहता है, ये around two thousand to three thousand M L, ठीक है, इन लंग्स। अभी ये इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है, वैसे एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी रहता है। डेफिनेशन उल्टा हो जाएगा, amount of air expired forcefully by lungs, इसकी वैल्यू इससे कम होगी, कितनी, thousand to one thousand one hundred M L, ठीक है। और और एक डेफिनेशन है, कॉन्सेप्ट, ठीक है, वो है डेड स्पेस। अभी समझो आप सांस रोके हो, मतलब ऐसे नहीं कि इनहेल करके या एक्सहेल करके एकदम पूरा एकदम नॉर्मली ब्रीथ कर रहे हो, नॉर्मली रोको, पर ऐसा कभी नहीं होगा कि पूरा लंग्स में हवा गायब जीरो परसेंट, या कभी ऐसा नहीं होगा कि हवा एकदम हंड्रेड परसेंट, कभी नहीं होगा। तो नॉर्मल वैल्यू, ठीक है, जो एकदम कुछ नहीं कर रहे, लंग्स कुछ काम नहीं कर रहे, फिर भी उसके अंदर हवा है, ठीक है, ब्रोंक्यूल्स में या ब्रोंकाई में या एल्वेलाई में जितना वॉल्यूम ऑफ एयर रहती है विदाउट डूइंग एनी वर्क, वो है डेड स्पेस। क्या लिख सकते हो definition, amount of air in lungs when Lungs are not involve in breathing, ठीक है, ये होती है। एक बार देख लीजिए, मैं दूसरा स्लाइड डाल देता हूँ इसमें। ओके, अब एक और एक कॉन्सेप्ट है रेसिडुअल वॉल्यूम का, ठीक है। अच्छा, मैं ये बताना भूल गया कि जो डेड स्पेस वॉल्यूम है वो एक सौ पचास एम एल के रहती है। देखो ये जो फिगर बता रहा हूँ वो अप्रॉक्सीमेटली होती है, पर्सन टू पर्सन डिपेंड होती है, इसलिए अपन अगर स्लाइटली या अप्रॉक्सीमेटली ऐसे देंगे साइन लगा के जैसे ऐसे, तो भी एक तो भी चलता है, ठीक है। इसमें क्या होगा, एयर रिमेन्स, मतलब एक देखो अगर आप जानबूझ के एक्सपायर कर रहे हो, ठीक है, जोर से एक्सपायर करो, पर ऐसा नहीं होगा कि हंड्रेड परसेंट लंग्स चले जाएंगे, मतलब उसमें एम्प्टीनेस आ जाएगा, ऐसा नहीं होता। तो इस जो एयर रह जाती है उतनी वॉल्यूम, ठीक है, that is called residual air. कैसे? Amount of air, okay, amount of air remains in lungs after forceful expiration. जब जोर से अपन एक्सपायर करेंगे तो ऐसे नहीं कि लंग्स कोलैप्स हो जाएंगे, कुछ वॉल्यूम ऑफ एयर हमेशा उसमें रहेगी, ठीक है। तो वो भी approximately eleven thousand to twelve hundred M L तक रहती है, ठीक है। और एक ला, और एक सेकेंड लास्ट कॉन्सेप्ट है वो lungs capacity, total lungs capacity.
ठीक है, टोटल लंग्स कैपेसिटी क्या है? देखो, amount of lungs, amount of air lungs hold during forceful inspiration. मतलब हम अगर समझ पानी में चले जा रहे हैं, ठीक है, डाइव कर रहे हैं अंदर, तो हम लेते हैं ना बहुत बड़ा गल्प लेते हैं एयर का, तो हर पर्सन टू पर्सन वो जो कैपेसिटी है टोटल वॉल्यूम होल्ड करने की लंग्स वो अलग रहती है। वो कैपेसिटी को बोलते हैं टोटल लंग कैपेसिटी, जो पर्सन टू पर्सन वेरी होती है। जैसे एथलीट्स होते हैं उनकी लंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है, इसलिए वो ज़्यादा थकते नहीं है, ठीक है। फिर भी इसका एक वैल्यू रहता है अप्रोक्सीमेटली एम एल तक। क्या इसका डेफिनेशन होगा? Total volume of air lungs hold during inspiration, forceful inspiration, ठीक है। और एक लास्ट कॉन्सेप्ट है, ठीक है, उसका नाम है वाइटल कैपेसिटी, ठीक है, vital capacity, okay, it is the maximum amount of air, okay, that is expelled out, okay, maximum amount of air expelled out after forceful inspiration. मतलब मैंने जोर से सांस ली और जोर से छोड़ी, जितना हो सके उतना छोड़ी, लेने की बात नहीं कर रहा हूँ, जो छोड़ने की बात कर रहा हूँ, जो जो मैंने ब्रीथ छोड़ी वो कितना मैंने छोड़ी after forceful inspiration, okay, that that volume is vital capacity. Amount of air which is expired out, okay, after forceful inspiration, ठीक है।
और ये मैक्सिमम अमाउंट रहता है, जितना हो सके उतना छोड़ने, जितना हो सके उतना ब्रीथ छोड़ो, वो रहता है, ये रहेगा, ठीक है। और इसके भी अमाउंट रहती है approximately four thousand one hundred M L. ये सारे कॉन्सेप्ट है, आपको कुछ ऐसा आ सकता है डेफिनेशन में, ठीक है। तो डेफिनेशन आप दे सकते हो विथ एक्सप्लेनेशन, और फिर एक वॉल्यूम कितना होता है वॉल्यूम, ठीक है, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है देखते हैं। ठीक है दोस्तों दोस्तों खाली दो मिनट का ब्रेक लेता हूँ, ठीक है, हम फिर से मिलते हैं ब्रेक के बाद।
Okay दोस्तों, welcome back. हम फिर से प्रोसीड करते हैं। अभी हमने देखा कि breathing, external respiration, internal respiration, एक सेलुलर रेस्पिरेशन देखेंगे। सेलुलर रेस्पिरेशन देखिए आप टेंथ और इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा कि ग्लाइकोलिसिस होता है, बाद में क्रेब्स साइकिल होता है, बाद में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर सिस्टम रहता है, ठीक है। ये चीज़ें क्यों इतना मगजमारी हो रहा है, क्योंकि हमें खाली ए टी पी फॉर्म कराना है, ठीक है। तो इस इस चैप्टर में उसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं है, खाली एक सिंपल एक रिएक्शन दी है कि सेलुलर सेलुलर रेस्पिरेशन क्या है और वो कहाँ होता है और उसे क्या मिलता है, ठीक है। उसके बाद जस्ट अपन लिख लेते हैं। ओके, फोर जब डी सेलुलर respiration, ओके, कहाँ होगा? सेल के अंदर होगा। सेल और बेस स्पेसिफिक अगर बोलेंगे तो सेल के साइटोप्लाज्म प्लस माइटोकॉन्ड्रिया में होगा, ठीक है। इसमें क्या होता है? Oxidation, oxidation of what? Glucose, okay, addition of oxygen, oxidation क्या बनेगा, ठीक है, six molecule of carbon dioxide, six molecule of water, जो वाटर वेपर अपना ब्रीथ आउट करते हैं, ठीक है, उससे तो निकल जाएगा, प्लस ए टी पी, ठीक है, या फिर six eighty six kilo calorie भी बोल सकते हैं।
ठीक है, ये सब बनेगा, ठीक है। अभी देखो ये दो स्टेप में होता है, ठीक है। हमें देखा है स्टेप्स क्या क्या हो सकते हैं ग्लाइकोलिसिस वगैरह, इसमें खाली इतना ब्रीफली बता दिया कि दो स्टेप्स है, ऑक्सीडेशन और फॉस्फोराइलेशन, ठीक है। ऑक्सीडेशन में ये पता है आपको, ये पार्ट ऑक्सीडेशन भी बोल सकते हैं, ठीक है। ऑक्सीडेशन हुआ किसका, ऑर्गेनिक कंपाउंड का, इन फॉर्म ऑफ इनऑर्गेनिक, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, ठीक है। ये था कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। स्पेसिफिक देखा जाए तो बोले तो oxidation of glucose, okay, to produce by product like carbon dioxide and water vapour and release of energy. ये जो एनर्जी है it is in form of A T P, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हमें ये जो कितना एल ये कैलोरी है, ठीक है, जो एनर्जी है वो ए टी पी से बनाना है, ठीक है। कैसे, तो नेक्स्ट स्टेप होगा फॉस्फोराइलेशन, ठीक है। फॉस्फोराइलेशन मतलब आप समझिए कि एडिशन ऑफ फॉस्फेट, और ये एक्चुअल पैकेट ऑफ एनर्जी है, ठीक है। जब ए टी पी का अगर स्ट्रक्चर देखें तो एडिनोसिन मॉलिक्यूल ट्राइफॉस्फेट, मतलब तीन फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। उसमें का हमेशा एक फॉस्फेट या दो फॉस्फेट ग्रुप ब्रेक होते हैं, और जब बॉन्ड टूटता है तो उससे बॉन्ड एनर्जी निकलती है, और वो एनर्जी, ठीक है, वो यूज़ होती है हमारे डेली मेटाबॉलिक प्रोसेस में या फिर कुछ भी। फॉर एग्जांपल हम मसल को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ये भी ए टी पी के वजह से ही हो रहा है। अगर ए टी पी अगर नहीं रहेंगे तो मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, ठीक है। ये है। ऐसे बहुत सारे हार्ट है, हार्ट मसल भी है, उसको भी ए टी पी की ज़रूरत है बीट होने के लिए, ठीक है। इसलिए तो ये एनर्जी कहाँ से आएगी, ए टी पी का bond breaking of what, phosphate bond, ठीक है। जैसे बॉन्ड ब्रेक होगा तो बॉन्ड एनर्जी निकलेगी। आपके टेक्स्ट बुक में एकदम इतना ही दिया है, जिसके ज़्यादा नहीं दिया फिर मैं बता रहा हूँ। बॉन्ड एनर्जी निकलेगी, ठीक है, और ये बॉन्ड एनर्जी यूज होगी डेली मेटाबॉलिक प्रोसेस में। आप लिख सकते हो muscle contraction, okay, energy in form of heat, heat रहेगी या फिर फॉस्फेट, फॉस्फेट ग्रुप एडिशन, कुछ भी होगा, ठीक है। ये सेलुलर respiration बहुत कम दिया है, ठीक है, इतना ही दे दिया है। अभी आगे आगे क्या है देखते हैं।
ओके, अभी आगे है कंट्रोल ऑफ ब्रीदिंग, मतलब ये ब्रीदिंग कैसे कंट्रोल की जाती है, ठीक है। अभी नया स्लाइड ऐड करता हूँ, चलो इधर ही ऐड कर लेता हूँ, कंट्रोल इन ब्रीदिंग। देखो मैं ब्रॉडली इसको क्लासिफाई कर लेता हूँ। एक है इनवॉलेंट्री ब्रीदिंग, ठीक है, मतलब नॉर्मली हम सोते हैं या कुछ भी करते हैं, इनवॉलेंट्रीली हम ब्रीथ कर रहे हैं, हम हमारे एफर्ट्स नहीं लगते, ठीक है, वो वाली ब्रीदिंग। सेकेंड है वॉलेंट्री ब्रीदिंग, ठीक है, तो हम अगर योगा करते हैं, ठीक है, तो हम जानबूझ के सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, ये, या फिर हम पानी के अंदर जा रहे हैं तो जानबूझ के सांस रोक के रखते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम खुद करते हैं, ठीक है, वॉलेंट्री ब्रीदिंग। और तीसरी है मॉडिफाइड ब्रीदिंग, ठीक है, ओके। तो देखो इतने हैं, पर ज़्यादा फोकस है इनवॉलेंट्री ब्रीदिंग के ऊपर, ठीक है। तो मैं ये टू थ्री है वो बाद में मैं एक्सप्लेन करूंगा ही, फिर भी मैं इसी पार्ट में इनवॉलेंट्री ब्रीदिंग के बारे में इन डिटेल डिस्कस करता हूँ। देखो हमें ब्रेन में दो सेंटर्स होते हैं ब्रीदिंग के लिए, ठीक है, ब्रीदिंग कंट्रोल सेंटर, एक है पॉन्स में, ठीक है, पॉन्स में, और दूसरा मेडुला ऑब्लोंगेटा में, ठीक है। अभी जो सेंटर्स है इनको तीन हिस्से में क्लासिफाई किया है इन लोगों ने, ठीक है। एक है डोर्सल ग्रुप, कहाँ पे, मेडुला ऑब्लोंगेटा का, ठीक है। नेक्स्ट है एंटेरोलैटरल मैं स्पेस रखता हूँ इन दोनों के बीच में, ऑफ न्यूरॉन, ये भी कहाँ रहता है, मेडुला ऑब्लोंगेटा में, ठीक है। यहाँ पे भी स्पेस। सी सी है न्यूमोटैक्सिक सेंटर, और हर इसके रोल से, हर इस अच्छा मैं पहले बताता हूँ ये कहाँ पे है, ये पॉन्स में, ठीक है, ये मेडुला ऑब्लोंगेटा में, दोनों मेडुला ऑब्लोंगेटा में, और लास्ट वन है वो पॉन्स में, ठीक है। चलो, इसका रोल क्या है, इसका रोल है इंस्पिरेशन, ये इंस्पिरेशन को कंट्रोल करता है, इंस्पिरेटरी सेंटर है ये। एंट्रोलैटरल क्या है, ये इंस्पिरेशन प्लस एक्सपिरेशन सेंटर है, ठीक है। अच्छा, न्यूमोटैक्सिक सेंटर क्या है, ये लिमिट करता है इंस्पिरेशन को, ठीक है। प्लस दूसरे इसके नॉन ब्रीदिंग रोल भी है, जैसे ये स्लीप को इंड्यूस करता है, माइंड को काम करता है, ये चीज़ें भी है। तो चाहे अगर लिखो तो या फिर ठीक है, या फिर अपन लिख लेते हैं रैपिड आई मूवमेंट, ठीक है। रैपिड आई मूवमेंट कहाँ पे कब होता है, जब हम डीप स्लीप में जाते हैं, ठीक है, तो रैपिड आई मूवमेंट होती है। जब मोस्टली हम सपने देखते हैं तब रैपिड आई मूवमेंट होती है, वो है, ठीक है। और दूसरा slow sleep wave, sleep induce करता है। एक्चुअली स्लीप इंड्यूस के लिए पीनियल ग्लैंड भी है, वो भी ये रोल पर, वो इसको उसमें पीछे में जाओ पीनियल ग्लैंड के, खाली इसका भी रोल है थोड़ा स्लीप के अंदर, ओके, स्लो स्लीप इंड्यूस।
इंड्यूस्ड। देखो ये रोल है, ठीक है, ये ब्रेन के पार्ट्स है, पॉन्स मेडुला, और उसके अंदर अंदर क्या क्या कौन से कौन से सेंटर्स मिल रहे हैं, ठीक है, dorsal group of neuron, anterolateral group of neuron और न्यूमोटैक्सिक सेंटर, ठीक है, जो पॉन्स में मिलता है, और उनके मैंने रोल बता दिए। अभी नेक्स्ट अभी अभी नेक्स्ट जाने के पहले पहले ये देखो कि कौन सा न्यूरॉन है वो कनेक्ट करता है। देखो एक फ्रेनेटिक नर्व्स है, ठीक है, इंटरकोस्टल नर्व्स है, ठीक है, फ्रेनिक नर्व्स, इंटरकोस्टल नर्व्स और एक वेगस। अभी मैं इसका मैकेनिज्म बताऊंगा कि ये होता कैसे है, ठीक है। अगला स्लाइड, सॉरी, मैकेनिज्म किसका, इनवॉलेंट्री ब्रीदिंग, इसको हेरिंग ब्रीवर रिफ्लेक्स भी बोलते हैं। दो अलग आदमी है, रिफ्लेक्स के रिफ्लेक्स होता है, इनवॉलेंट्रीली होता है, ठीक है, ठीक है। अभी हम इंस्पिरेशन के टाइम क्या होता है, देखो जब हम ज़्यादा इंस्पिर इंस्पिरेशन करते हैं, ज़्यादा अंदर हवा लेते हैं, इंस्पिरेशन लेते हैं, ठीक है, तब प्रेशर ज़्यादा डेवलप होता है, किसमें, लंग्स में, इंक्रीज। तो इसके वजह से क्या होता है, कुछ प्रेशर सेंटर्स रहते हैं हमारे लंग्स में, वो एक्टिवेट होते हैं और वो क्या करते हैं, इम्पल्स सेंड करते हैं, किसको, एक्सपायरेटरी सेंटर को।
किसके द्वारा? Vagus nerve. Okay, impulse sent to expiratory centre, जो हम तीन सेंटर देख चुके हैं, एंट्रोलैटरल हो सकता है, ठीक है, जो उसमें ही एक्सपायरेटरी सेंटर था। ओके, क्या इम्पल्स? अभी एक्सपायरेटरी सेंटर, ठीक है, इंस्पायरेटरी सेंटर को इनहिबिटरी सिग्नल देगा, गिव्स इन ही इनहिबिटर मतलब रोकने वाला सिग्नल, ठीक है, गॉट it. अभी इंस्पिरेटर इंस्पिरेशन सेंटर, ठीक है, क्या करेगा? सिग्नल नहीं देगा इंटरकोस्टल मसल को और डायफ्राम को, इंस्पिरेशन रुक जाएगा, not sent, inspiration stops. देखो मैकेनिज्म एकदम इजी लैंग्वेज में दे दिया, तो बात देख लीजिए ये। तो मैं एक्सपिरेशन में क्या होगा, फुल फुल उल्टा होगा ये चीज़, ठीक है। एक्सपिरेशन जब ज़्यादा हो गया तब, ठीक है, मैं नया ऐड करता हूँ। ये हो गया इंस्पिरेशन के टाइम। एक्सपिरेशन में क्या, एक्सपिरेशन में क्या होगा, लंग्स डिफ्लेट, वहाँ पे इन्फ्लेट हो रहे थे। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं इन्फ्लेट, मतलब भर जाते, फूल जाते। लंग्स डिफ्लेट तो क्या होगा, जो प्रेशर सेंटर है इसका, लंग्स का, don't send signal to इसको expiratory centre, don't send signal. Okay, तो expiratory signal, expiratory centre don't send inhibitory signal या इम्पल्स बोल सकते हैं, दोनों एक ही चीज़ है, टू इंस्पिरेटरी सिग्नल सेंटर। अगर कोई इनहिबिटरी सिग्नल वहाँ पे नहीं गया तो इंस्पिरेटरी सिग्नल क्या, सेंटर क्या करेगा, इंस्पिरेशन को एक्टिवेट करेगा।
Inspiration start, ठीक है। तो ये होता है एक इंस्पिरेशन और एक एक्सपिरेशन मिलके एक ब्रीथ बनता है, ठीक है। ये हुआ, ये हमने मैकेनिज्म देखा न्यूरल कंट्रोल का, इसमें इनवॉलेंट्री इनवॉलेंट्री ब्रीदिंग। अभी वॉलेंट्री ब्रीदिंग भी होती है, आपको बताया मैं स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में कि वॉलेंट्री ब्रीदिंग क्या होती है, ठीक है। हम खुद सांस लेते हैं, खुद सांस छोड़ते हैं। अभी देखो उसमें भी एक दे तीनों सेंटर काम करेंगे, ठीक है, प्लस उसका सेरेब्रल कॉर्टेक्स भी होगा। पहले ये जो मैकेनिज्म है उसका सिग्निफिकेंस लिखते हैं ऑफ इनवॉलेंट्री ब्रीदिंग। इसका क्या है, पहली बात तो हम जिंदा रहते हैं उसके वजह से, to keep gases gaseous exchange spontaneous, अपने आप होता है। तीसरा है कि it limits the over inspiration and over expiration, मतलब हम इतना भी इंस्पायर नहीं करते रहेंगे कि वो लंग्स फट जाएंगे, ठीक है। Prevents lungs from bursting from over inspiration, ये सिग्निफिकेंस है, ज़्यादा कुछ नहीं उसके बारे में, ठीक है। अभी आगे देखते हैं क्या है। हाँ, मैं ये चालू करने वाला था वॉलंटरी ब्रीदिंग। वॉलंटरी ब्रीदिंग तो आपको बता दिया अभी स्टार्टिंग में लिखा है, या इसी इसमें लिख देता हूँ, उसके बाद मैं ज़्यादा फेसबुक में नहीं दिया है।
क्या होगा इसमें, इसमें अलॉन्ग विथ जो रेस्पिरेटरी सेंटर्स है मेडुला ऑब्लांगेटा और पॉन्स में, respiratory centres of brain plus cerebral cortex भी करेगा काम, क्योंकि cerebral cortex is the main area of brain is behind your voluntary controls. जो भी वॉलंटरी हम काम करते हैं वो सेरेब्रल कॉर्टेक्स से होता है, ठीक है। तो सेरेब्रल कॉर्टेक्स भी होगा उसमें, प्लस इनवॉलंटरी भी होगा। तो ये इसका क्या सिग्निफिकेंस है, यहाँ पे लिख देता हूँ सिग्निफिकेंस। एक है स्विमिंग के टाइम होता है कि स्विमिंग के टाइम पानी अंदर ना जाए, हम सांस रोक के रखते हैं जानबूझ के, ओके। प्रिवेंट अनवांटेड या फिर लिख सकते हो वाटर और liquid to enter in respiratory tract. और बहुत सारे टाइम हम योगा के योगा के टाइम भी करते हैं, सांस रोक के रखते हैं, सांस धीरे छोड़ते हैं, कभी जोर जोर से सांस लेते हैं जानबूझ के, ठीक है। बस इतना ही दिया है आपके सिलेबस में वॉलंटरी ब्रीदिंग के लिए कि किससे कंट्रोल होता है, इसके सिग्निफिकेंस से, ओके। अभी जो नेक्स्ट है वो है मॉडिफाइड ब्रीदिंग। ओके, ठीक है, मॉडिफाइड ब्रीदिंग भी इनवॉलंटरी टाइप ऑफ ब्रीदिंग है, ठीक है। It is also involuntary, पर इस नॉर्मल कंडीशन में नहीं होती, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन में होती है, but not in normal condition. मतलब एग्जांपल देता हूँ, आप अगर डर गए हो किसी चीज़ से, ठीक है, आपको कोई डरा दिया, ठीक है, तो आपके हार्ट बीट बढ़ते हैं, आपकी ब्रीदिंग बढ़ जाती है, बहुत जोर जोर से सांस लेना चाहते हो, वो आपके कंट्रोल में नहीं होता, वो अपने आप हो जाता है, ठीक है। तो वो है फियर। कभी कभी होता है when तो आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, फियर के टाइम होता है, ठीक है। जब आप पीसफुल रहते हो, काम रहते हो या सोते हो, स्लीप या पीसफुलनेस, तब स्लो होती है ब्रीदिंग, स्लो, और डेप्थ ऑफ ब्रीदिंग एकदम स्लो होता है, स्लो। और फियर के टाइम कितना होता है, फास्ट, और high depth, slow, shallow breathing. देखो अलग अलग टाइम में अलग अलग ये वेरी हो जाता है, ठीक है। और कभी कभी होता है, बताओ, ठीक है, फियर हो गया, स्लीप हो गया, कभी आप एक्सर्शन करते हो, भाग के आते हो, जॉगिंग करके आते हो, तभी भी बढ़ जाती है, ठीक है। एग्जॉस्टिव वर्क, तो आप शैलो लेते हो ब्रीदिंग, प्लस फास्ट हो जाती है ब्रीदिंग। तो ये सब चीज़ें हैं इनवॉलेंट्री है, ठीक है, वो अलग अलग नॉर्मल कंडीशन में नहीं होती, ठीक है, पर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन में होती है। इसके बारे में दिया है खाली मॉडिफाइड ब्रीथिंग, और बस इतना ही दिया है आपके सिलेबस में। अच्छा, आगे जाते हैं। और एक चीज़ है इसमें मैं ऐड कर सकता हूँ, मतलब आपके सिलेबस में नहीं है ये, फिर भी बताता हूँ। एक थर्मो रेगुलेशन भी होता है, जो आप एग्जॉस्टिव वर्क को भी इसमें कंबाइन कर सकते हो। कभी क्या होता है, आप ज़्यादा काम करते हो, भाग के आते हो या फिर जिम करते हो, कुछ भी, तो हमारा टेम्परेचर बढ़ता है। तब ये जानबूझ के काम करता है ताकि आपका टेम्परेचर मेंटेन हो। देखो अपन जब छोड़ते हैं, सांस छोड़ते हैं, उसमें क्या आएगा, air, carbon dioxide plus water vapour. Water vapour क्या करता है, आपकी बॉडी की जो इंटरनल हीट है वो लेके बाहर चला जाता है, हीट डिसिपेट्स, ओके, आउट। तो इससे अपना थर्मो रेगुलेशन मतलब टेम्परेचर कम होता है। इसलिए आपने कुत्ता देखा होगा कि कुत्ता ऐसे जबान हिलाता है, हाँफता है, उसको पैंटिंग बोलते हैं, ठीक है। वो भी एक ब्रीदिंग ही है और वो एक थर्मो रेगुलेशन है, क्या उसका टेम्परेचर उसको मेंटेन करता है। बस एक छोटा सा चीज़ बताया, बस आगे आगे बढ़ते हैं अपन। ओके, ये कुछ कॉमन डिसऑर्डर्स है रेस्पिरेटरी सिस्टम के, वो खाली एक चार्ट है आपके टेक्स्ट बुक में, वो भी चाहे आप पढ़ सकते हो, फिर भी आपको एकदम ब्रीफ में बता देता हूँ क्या होता है, ठीक है। एफिसीमा मतलब क्या, ओके, हाँ, एफिसीमा मतलब क्या, अल्वेओलाई है ना ब्रेक डाउन हो जाते हैं, ठीक है, कुछ इन्फेक्शन के वजह से, ठीक है, या कभी भी जेनेटिक भी हो जाता है, ठीक है, उसके वजह से। और ज़्यादा ये कॉजेस यहाँ पे पोल्यूशन और एयर पोल्यूशन दिए हुए हैं। बेटा मैं चेंज करता हूँ इंक, हाँ ये स्मोकिंग और पोल्यूशन की वजह से। तो अब इसे ट्रीटमेंट एकदम सिंपल है, कोई भी बोलेगा क्विट स्मोकिंग, पोल्यूशन एयर से दूर रहो, ये सब चीज़ें। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, देखो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और एक्यूट ब्रोंकाइटिस दोनों में शॉर्टनिंग ऑफ ब्रेथ होती है, ठीक है। इसका दोनों का कारण भी एक है, टाइस जब आता है ना, इटिस इटिस मतलब I T S I T S bronchitis, okay, encephalitis, itis itis का मतलब है स्वेलिंग। याद रखो, आप कभी भी आप इनकाउंटर करोगे ऐसा वर्ड तो आप समझ जाना is considering about inflammation. Bronchitis bronchiole का इन्फेक्शन, यहाँ पे भी ब्रोंकियोल का इन्फेक्शन, ठीक है। और ये क्रोनिक होता है या एक्यूट, एक्यूट मतलब कुछ स्पेसिफिक चीज़ों की वजह से होता है, ठीक है। देखो वायरस और बैक्टीरिया की वजह से, और ये smoking, air pollution, virus, pollen grains उसके वजह से भी हो सकता है क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, ओके। तो इसके लिए भी एक ही है कि क्विट स्मोकिंग वगैरह, और इसमें अगर बैक्टीरिया से हुआ है तो एंटीबायोटिक, वायरस से हुआ है तो एंटीवायरल एंटीवायरल ट्रीटमेंट ले लो, ठीक है, कफ मेडिसिन ले लो, यूज वेपराइजर, ये चीज़ एक्यूट। अभी साइनोसाइटिस, साइनस क्या होता है, आपके स्कल में बहुत सारे कैविटीज होते हैं, ठीक है, एयर फील्ड कैविटीज बोलते हैं उसको, उसको साइनस बोलते हैं। तो कभी क्या होता है, उस साइनस के अंदर कुछ इन्फेक्शन चली जाती है, बैक्टीरियल या फिर वायरल इन्फेक्शन, उसकी वजह से ये पूरा सर आपका दुखने चालू होता है। ज़्यादा करके आपका कभी एरोप्लेन के पास चले जाते हैं तभी वो प्रेशर मेंटेन नहीं कर पाता, प्रेशर वो छोड़ नहीं पाता साइनस के अंदर, ठीक है, तभी भी वो सर पूरा दुख जाता है, मतलब दुखना चालू होता है, पेन में चले जाते हैं वो लोग, तो उसको साइनोसाइटिस बोलते हैं। Inflammation of sinuses and mucus lining, okay, और इससे म्यूकस डिस्चार्ज भी हो जाता है। किससे होता है, वायरस एंड बैक्टीरिया, ठीक है। तो एंटीबायोटिक ले लो, वायरस है तो एंटीवायरल ट्रीटमेंट चालू करो, बस ज़्यादा कुछ नहीं। लैरिंजाइटिस, देखो आइटिस आइटिस आया, आइटिस मतलब मतलब इन्फ्लेशन, किसका, लैरिंग्स का, inflammation of larynx, okay, vocal cord, okay, inflammation उसका भी हो सकता है कि सोर थ्रोट हो सकता है, कि सोरनेस हो सकता है। देखो आपको ज़्यादा ये रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद भी बोल सकते हो क्या करो, डॉक्टर भी बोलते हैं गर्म पानी और नमक का गागल करो या एंटीबायोटिक ले लो, ठीक है, ये चीज़ है।
निमोनिया, ठीक है, ये क्या होता है, इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स, ठीक है। अभी ये इन्फ्लेमेशन ऑफ लंग्स है ना, इसका एल्वेओलर का भी होता है, ब्रोंकियल का भी होता है, सब कुछ भी हो सकता है। इसमें शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होगा क्योंकि उसका फंक्शन ही खराब हो गया तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होगा। सेम उसके यहाँ इधर होगा वो ब्रोंकाइटिस का तरह, ब्रोंकाइटिस में हुआ वैसा, ठीक है। स्वेट स्वेटिंग, चेस्ट पेन वगैरह, ये सेम चीज़ निमोनिया में भी, सॉरी अपना टी बी में भी निमोनिया होता है, सेम उसी तरह। अब ब्रीथ नहीं कर पाते, आपका कोविड में देखा होगा बहुत लोग ब्रीथ नहीं कर पाते, सांसें वगैरह, क्योंकि उसको टी बी होता है और टी बी के वजह से निमोनिया होता है, ये इसका रीज़न होता है। तो बैक्टीरिया, वायरस, ठीक है, कंसल्ट फिजिशियन इमीडिएटली, एंटीबायोटिक ले लो और मेडिसिन ले लो और वहाँ रहो, बस ये। अस्थमा, इसमें क्या होता है कि कंस्ट्रिक्शन ऑफ ब्रोंक ब्रोंकियोल्स, ब्रोंकियोल्स का जो ल्यूमेन है वो एकदम कम हो जाता है, जिससे अभी एयर पासेज के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है, और म्यूकस बिल्डअप भी हो जाएगा तो ब्लॉकेज हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए बोलते हैं ना जो अस्थमा है उसको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, उसको तुरंत एक इनहेलेशन इनहेलेंट दे देते हैं, उससे वो जो ब्लॉकेज है वो क्लियर हो जाता है, ठीक है। तो ये क्यों होता है, कभी भी जेनेटिक हो जाता है, कभी एलर्जी रहती है कुछ चीज़ों की, ठीक है, जैसे पोलन और कुछ फूड की, जिसको अखरोट की या किसी को स्ट्रॉबेरी की होती है, ऐसा चीज़ें होती है। फिर ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, ऑक्यूपेशनल मतलब कोई काम कर रहा है, फॉर एग्जांपल माइंस में काम कर रहा है या फिर सीमेंट फैक्ट्री में काम कर रहा है, तो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं उसके, वो क्या करते हैं, उसमें सिलिका वगैरह होगा या एस्बेस्टोस होगा, वो चले जाएंगे आपके ब्रोंकियोल के सेल्स के अंदर, उसके अंदर सेल के अंदर चले जाएंगे और सिलिसिक एसिड बनेंगे, एक कड़क बॉन्ड बनाएंगे, उसको हिलने नहीं देंगे, कोवालेंट बॉन्ड बनाएंगे, ठीक है। उसके वजह से क्या होगा, ब्रोंकियोल पहले ऐसा एकदम इलेस्टिक था, छोट बड़ा होना चाहिए, उसको छोटा होना चाहिए, क्योंकि वो लंग्स को एक्सपांड और कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर वो बॉन्ड तैयार हो जाएगा सिलिसिक एसिड और या एस्बेस्टोस उसको एकदम कड़क बना देगा, तो लंग की कैपेसिटी ख़राब हो जाएगी, है ना, लंग अच्छी तरह एक्सपांड और रिलैक्स नहीं हो पाएगा, शॉर्टनिंग ऑफ ब्रीदिंग हो जाएगा उसके वजह से, ठीक है। क्या होगा, इन्फ्लेमेशन ऑफ फाइब्रोसिस होता है, फाइब्रोसिस मतलब फाइबर लाइक टिश्यू तैयार होते हैं, और फाइबर लाइक टिश्यू ज़्यादा तैयार हो गए, इस लंग का इलास्टिक जो प्रॉपर्टी है वो कम हो जाएगा। अपन को चाहिए फाइब्रस नहीं, इलास्टिक लंग्स, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म एक्सपोजर डस्ट हो सकता है, पार्टिकल देखो सिलिका लिखा है, एस्बेस्टोस लिखा है, सिलिका से होता है सिलिकोसिस बोलते हैं, एस्बेस्टो एस्बेस्टोसिस बोलते हैं, आपके एनवायरनमेंट टॉपिक में आ जाएगा शायद, ठीक है। तो क्या करना है, प्रोटेक्टिव मास्क और गियर वगैरह ड्यूरिंग वर्क ये यूज़ करना है बस। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ ओके, देखो अभी एक आर्टिफिशियल वेंटिलेशन वाला आपके पास छोटा सा एक टॉपिक है, ठीक है। मतलब क्या होगा अगर पर्सन खुद अगर ब्रीदिंग करना छूट गया, कि वो कर नहीं पाता रेगुलर ब्रीदिंग, या कभी कभी आदमी कोमा में चला जाता है, या कोई कोई एक्सीडेंट हो जाता है, वो ब्रीदिंग करना क्योंकि लंग्स का अगर ख़राब हो गए समझो, या फिर कोई नर्व डैमेज हो गई, या आपको पता है वेगस नर्व्स है, ठीक है, फ्रेनिक नर्व्स है, ये सब नर्व्स डैमेज हो गए, वो बराबर ब्रीथ नहीं कर पाता, तो ऊपर उसको ब्रीदिंग तो करना ही पड़ेगा अगर जिंदा रहना है। तब ये एक मशीन आती है वेंटिलेटर। आपने पिक्चर में देखा होगा कि ऐसा एक मास्क लगाते हैं, ठीक है, ताकि वो वेंटिलेशन उसका काम आ, मतलब क्या बोलते हैं, ब्रीदिंग काम करते रहे, ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड एक्यूमुलेट ना हो, और एक्यूमुलेट हो गया तो वो मर जाएगा, और ऑक्सीजन मिलते रहे तो ऐसी रहती है। आपने कोविड में देखा वो वेंटिलेटर की बहुत कमी हो गई, बहुत लोग मर गए थे, ठीक है, क्यों? क्योंकि उनके ब्रोंकियल ख़राब हो गए थे निमोनिया की वजह से, टी बी की वजह से, किसके वजह से हुआ वो? कोविड की वजह से, ठीक है। ये चीज़ इसलिए वेंटिलेटर रहता है। देखो ऐसा एक मॉनिटर रहता है, ठीक है, मशीन रहते हैं, ये दो ऐसे एक, एक कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेलेशन मतलब कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देता है इधर से, ठीक है, कहाँ से, रेस्पिरेटरी ट्रैक से, और इनहेल क्या कर, कर देता है प्योर ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन वो भी मॉइस्ट किया हुआ ऑक्सीजन रहता है और थोड़ा सा वार्म रहता है, याद रखो इसमें वार्म और मॉइस्ट होना चाहिए ऑक्सीजन, मॉइस्ट, ये अंदर चला जाता है। तो इसमें देखो filter with moisture and heat exchange यहाँ पे लगा ही दिए जो मैंने बोला, ओके, ऐसा मशीन रहता है वो है। और दूसरा एक रहता है कि माउथ टू माउथ respiration. देखो गवर्नमेंट ने बहुत बोला है कि एन डी आर एफ, इसे national disaster response force response force, और उसमें हर स्कूल में बताया कि माउथ टू माउथ respiration क्यों दिया, और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है, कुछ ऐसा गंदा टॉपिक नहीं है। पर कोई इसको हार्ट अटैक आया या कोई शॉक से गिर गया अनकॉन्शियस, उस समय क्या होता है कि वो ब्रीदिंग करना बंद हो जाता है, और उस आदमी की जब तक मेडिकल हेल्प ना आए तब तक माउथ टू माउथ respiration एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसमें क्या करते हैं, नोज़ को पकड़ते हैं जो सोया हुआ आदमी अनकॉन्शियस, और उसका मुंह को ऐसा करते हैं और मुंह खोलते और माउथ टू माउथ respiration करते हैं, मतलब हवा छोड़ते हैं और फिर रिलैक्स करते हैं, वो अपने आप एक्सहेल करेगा। खाली आप उनको इनहेल कर उसको इंस्पिरेशन करवाना है, एक्सपिरेशन अपने आप होगा, और बाद में चेस्ट में प्रेस करना रहता है, ठीक है, कुछ वन सेंटीमीटर डेप्थ ऐसा मतलब मैकेनिज्म रहता है, वो भी इम्पोर्टेंट रहता है, वो भी इम्पोर्टेंट रहता है कि अगर पेशेंट को जिंदा रखना है जब तक मेडिकल ट्रीटमेंट। तो आपको वेंटिलेटर बता दिया और दूसरा माउथ टू माउथ respiration के बारे में बता दिया।
रिससिटेशन रिससिटेशन भी बोलते हैं उसको, या फिर सी पी आर भी बोलते हैं, और एक वेंटिलेटर। ये दो असिस्टेड रेस्पिरेशन टेक्निक्स रहते हैं, मेडिकली उसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। ओके, तो किसी की इसी बात पे अभी ये लेक्चर ख़त्म होता है दोस्तों। देखो दोस्तों, अभी मैंने जो पढ़ाया प्लीज़ उसको रिवाइज़ करिए, और कुछ भी ऐसा लगा तो प्लीज़ आप कमेंट में डाल दीजिए कि क्या क्या मैं उसको फिर बता दूंगा अगर आप कुछ नहीं समझा होगा तो। Thank you.